नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम cgl mains 2021 के मैथमेटिक्स के सभी 100 प्रश्न को उड़ाने वाले हैं। मेरा पास्ट रिकॉर्ड रहा है कि आंसर की आने के दिन ही मैं शुरू हो जाता हूँ। इस बार टाइप करवाना था क्योंकि आप लोग शिकायत करते रहते हो कि आप अंग्रेजी में पेपर करवाते हो, अंग्रेजी में पेपर करवाते हो, तो इस बार मैंने हिंदी अंग्रेजी दोनों में टाइप करके PDF 11 पेज का PDF है, टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दिया, प्रिंट आउट निकाल लो, प्रैक्टिस उससे कर ली। सेम ऑर्डर में यहाँ पे क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ, यानी कि वीडियो जो होगी वो क्या होगी, बाइलिंगुअल होगी, यानी हिंदी अंग्रेजी दोनों में होगी। कोशिश करेंगे सारे प्रश्न आपको मतलब एकदम बेसिक, एकदम अच्छे तरीके से जो बेस्ट पॉसिबल मेथड हो सकती है उससे कराया जाए और कम से कम समय में बिना बकवास किए हुए 100 प्रश्नों को बजाना। मेरी दरख्वा-, दरख्वास्त रहेगी आपसे कि आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करना ना भूलें और Telegram Channel से जुड़ जाएं। टेलीग्राम पे ही आपको PDF मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम की दे दी गई है। अगर आपका कोई पर्सनल डाउट है आप मुझे इंस्टाग्राम या जहाँ भी मन करे लिंक कुछ डाल दूंगा, जहाँ पे आप अपने डाउट्स या कुछ भी दिक्कत है, कुछ भी परेशानी है तो वो भेज सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं, पहले प्रश्न पे आते हैं। तो पहले प्रश्न में इन्होंने क्या कहा, कहा गया एक सॉलिड स्फीयर है जिसकी रेडियस 42 सेंटीमीटर है, उसको मेल्ट किया गया और क्या बनाया गया उससे, स्मॉल सॉलिड स्फीयर बनाए गए। यानी कि मेल्ट करके क्या बनाया गया, मेल्ट करके बनाया गया, छोटे छोटे गोले बनाए गए। आपसे कहा गया what is the number of small solid spheres obtained, यानी कि कितने गोले बनेंगे। मैंने हमेशा आपको बताया है कि अगर एक चीज़ को पिघला के दूसरी चीज़ बनाई जाती है तो वहाँ पे क्या कांस्टेंट होता है, वॉल्यूम कांस्टेंट होता है। यानी बड़े वाले गोले के लिए वॉल्यूम चार बटे तीन पाई गुणे रेडियस का क्यूब होता है, यानी 42 का क्यूब, ये हो जाएगा पहले वाले यानी बड़े वाले गोले का वॉल्यूम। अगर हम छोटे एन गोले बनाएं और सबकी रेडियस आपको दी गई है तो एन गोलों का वॉल्यूम जो होगा वो इसके बराबर होगा, यानी ये बराबर हो जाएगा n into four by three pi into सात का क्यूब। मैंने ट्रिक भी आपको बता रखी है कि भैया four by three pi four by three pi cut जाता है, यानी अगर आपको एक गोले को पिघला के दूसरे छोटे छोटे गोले बनाने हैं तो उनकी संख्या एन बराबर होती है इसकी त्रिज्या बटे छोटे वाले गोले की त्रिज्या का होल क्यूब, यानी एन बराबर हो जाएगा 42 का क्यूब बटे सात का क्यूब, यानी बयालीस बटे सात का होल क्यूब। बयालीस बटे सात कितना होता है, छः, छः का क्यूब कितना हो जाएगा 216। पहला प्रश्न आपने बजा दिया, ऑप्शन बी करेक्ट हो गया। दूसरे प्रश्न में इन्होंने कहा कि एक मिक्सचर है एसिड और वाटर का जिसमें 20% क्या है, एसिड है। कहा गया 10 लीटर वाटर इसमें ऐड कर दिया जाए तो जो एसिड की मात्रा है वो 15% हो जाती है। आपको ओरिजिनल क्वांटिटी बतानी थी मिक्सचर की। देखिएगा एक बात बताओ भाई साहब कि अगर हम बात करें क्या, अगर हम बात करें कि टोटल मिक्सचर दस एक्स था, एक्स से मैं इस वजह से करवाता हूं क्योंकि आपको समझने में आसानी रहे। अगर मैं बात करूं टोटल मिक्सचर टेन एक्स था तो उसमें एसिड की मात्रा पहले कितनी थी भाई साहब, पहले एसिड की मात्रा टू एक्स थी।
और अब क्या किया गया है, मिक्सचर में 10 लीटर पानी ऐड कर दिया गया, यानी अब टोटल मिक्सचर हो गया टेन एक्स प्लस टेन का। तो अब जो एसिड की मात्रा है यानी टू एक्स जो है वो इसका पंद्रह परसेंट है, इसका पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा, गुणे पंद्रह बटे सौ, गुणे पंद्रह बटे सौ, यानी कि इसका पंद्रह परसेंट हो जाएगा, यानी टू एक्स बराबर है इसके पंद्रह बटे सौ के, यानी इसके तीन बटे बीस के बराबर है। यानी हम कह सकते हैं टेन एक्स प्लस टेन का थ्री टाइम्स बराबर बीस टाइम्स ऑफ टू एक्स, यानी चालीस एक्स बराबर हो जाएगा तीस एक्स प्लस तीस, यानी दस एक्स बराबर तीस। दस एक्स हमने क्या माना था शुरुआत में मात्रा, तो शुरुआत में मिक्सचर की मात्रा कितनी आ गई तीस लीटर, यानी आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया ऑप्शन डी। क्लियर। कहा गया हाइट ऑफ ए सिलेंडर, तीसरा प्रश्न है, हाइट ऑफ सिलेंडर दिया गया पैंतालीस सेंटीमीटर, इसकी बेस जो बेस है उसका सरकमफ्रेंस दिया गया एक सौ बत्तीस, तो आपको कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना। देखो हाइट दी गई पैंतालीस सेंटीमीटर, यानी हाइट ऑफ सिलेंडर दिया गया पैंतालीस सेंटीमीटर, सुंदर से अक्षरों में लिख दो। अगर इसकी बेस रेडियस are है तो इसका आधार का जो सरकमफ्रेंस होगा वो टू पाई आर होगा, वो दिया गया एक सौ बत्तीस। आपसे निकालने को कहा गया कर्व्ड सरफेस एरिया। हमेशा समझिएगा कि टू पाई आर एच जो होती है वो इसकी कर्व्ड सरफेस एरिया होती है, किसके लिए, टू पाई आर एच किसके लिए कर्व्ड सरफेस एरिया होती है, सिलेंडर के लिए। तो आपको टू पाई आर में एस से गुणा कर देना था, यानी पैंतालीस का उठा के एक सौ बत्तीस में गुणा कर देना था, तो ये हो जाता पैंतालीस सौ, पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस यानी तेरह सौ पचास और जुड़ जाता, और पैंतालीस दूना नब्बे और जुड़ जाता, तो ये हो जाता चालीस, चार पाँच नौ और ये पाँच, उनसठ सौ चालीस। चूँकि एरिया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर, पाई की वैल्यू कहीं रखने की ज़रूरत ही नहीं थी, पता नहीं क्यों इन्होंने दिया था पाई की वैल्यू, समझ आ गया। चौथा प्रश्न इन्होंने बजाने को दिया था x plus y is equal to one, x cube plus three x y plus y cube. मैं क्या काम करता, मैं x बराबर एक रख देता, y बराबर जीरो हो जाता। x बराबर एक, y बराबर जीरो, यानी ये कट गया, x का क्यूब की वैल्यू पूछी गई थी, x का क्यूब कितना हो जाएगा भैया, एक हो जाएगा। कहा गया कि ये जो बार चार्ट है वो पांच स्कूलों में लड़के और लड़कियों की संख्या दिखाता है। कहा गया number of boys in school S six are thirty percent more than number of girls in school S one, यानी एस सिक्स में बॉयज़ की जो संख्या है वो एस वन में गर्ल्स की संख्या से तीस परसेंट ज़्यादा है। एस वन में गर्ल्स की संख्या जो ब्लैक वाला है वो गर्ल्स की संख्या है पाँच सौ है एस वन में, उससे तीस परसेंट ज़्यादा यानी कि डेढ़ सौ ज़्यादा, यानी साढ़े छः सौ बॉयज़ हो गए एस सिक्स में। बॉयज़ की संख्या एस सिक्स में कितनी हो गई, साढ़े छः सौ, ठीक है। कहा गया the number of girls in school S three and S four, S three और एस फोर में गर्ल्स की संख्या कितनी है, अट्ठारह सौ, चार सौ, बाईस सौ। Is what percentage of the number of boys in school S six and S one. S six और जो ये मतलब लड़कियों की संख्या है किसमें, एस थ्री और एस फोर में, वो एस सिक्स और एस वन, एस सिक्स और एस वन में बॉयज़ की संख्या, एस वन में बॉयज़ की संख्या कितनी है बारह सौ और एस सिक्स में कितनी है छः सौ पचास, तो इन दोनों का योग कितना हो जाएगा अट्ठारह सौ पचास। यही पूछा गया था कि एस सिक्स और मतलब एस ओ सॉरी एस थ्री और एस फोर में लड़कियों की संख्या यानी बाईस सौ अट्ठारह सौ पचास से कितना प्रतिशत है, तो आप कहेंगे बाईस सौ बटे अट्ठारह सौ पचास गुणे सौ, यानी आप लिख सकते हैं दो सौ बीस बटे एक सौ पचासी गुणे सौ, कैलकुलेट कर लो आपका आंसर आ जाएगा। पाँच से काटोगे पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, ठीक है, पाँच सत्ते पैंतीस, ये बीस हो जाएगा, ठीक है, यानी कि आपको चौवालीस के बाद दो, दो जीरो में सैंतीस से डिवाइड करना है, सैंतीस इक्कम सैंतीस, सात सत्तर, सैंतीस इक्कम सैंतीस, आपका बचेगा तैंतीस, तीन सौ तीस, सैंतीस नवैया कितना होता है, सैंतीस नवैया तीन सौ सत्तर में से सैंतीस घट जाएगा, यानी लगभग नौ बार जाएगा, यानी एक सौ उन्नीस परसेंट से थोड़ा कम आपका आंसर आएगा, तो थोड़ा कम एक सौ अट्ठारह पॉइंट नौ दो करेक्ट हो जाएगा। क्या कहा गया, कहा गया कर्व्ड सरफेस एरिया एक सॉलिड हेमिस्फीयर के लिए, सॉलिड हेमिस्फीयर के लिए कर्व्ड सरफेस एरिया कितनी होती है, two pi r square. Two pi r square आपको कितना दिया गया, बाईस दिया गया। कहा गया टोटल सरफेस एरिया निकालना है, यानी आपको निकालना कितना है, फोर पाई आर स्क्वायर निकालना है। बताओ ये बाईस दे दिया गया तो फोर पाई आर स्क्वायर यहाँ से कितना हो जाएगा, गोलार्ध का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल। आपको समझ में आना चाहिए कि फोर पाई आर स्क्वायर होता है गोलार्ध का या थ्री पाई आर स्क्वायर, ये होता है, हमेशा याद रखना ये स्फीयर के लिए होता है, और हेमीस्फीयर के लिए जो कुल पृष्ठ क्षेत्रफल होता है वो होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. तो आपको टू पाई आर स्क्वायर बाईस दिया गया, थ्री पाई आर स्क्वायर पूछा गया था, टू पाई आर स्क्वायर बाईस तो पाई आर स्क्वायर ग्यारह तो थ्री पाई आर स्क्वायर तैंतीस। ये सब पेन लगाने वाले क्वेश्चंस ही नहीं थे। दो प्रश्न एक साथ दिख रहे हैं लेकिन सातवां पहले बजाएंगे फिर आठवां बजाएंगे। कहा गया अगर एक वस्तु को पाँच परसेंट की छूट पे बेचा, बेचा जाता है तो चौदह प्रतिशत का लाभ होता है, छूट ग्यारह प्रतिशत हो जाए तो लाभ कितना होगा। देखो अंकित मूल्य कुछ रहा होगा, उसके पचा पंचानवे परसेंट पे बेचा जाता है, यानी उसके पंचानवे बटे सौ पे अगर हम बेचें तो हमें चौदह परसेंट का लाभ होता है, यानी कि सीपी का एक सौ चौदह परसेंट ये बराबर हो जाता है। सौ सौ काट दो, उन्नीस पचे पंचानवे, उन्नीस छक्के एक सौ चौदह, यानी आपको यहाँ से मिल गया कि मार्केट प्राइस छः है और मार्केट प्राइस या मार्केट प्राइस जो भी बोलो और कॉस्ट प्राइस पाँच है। अब कहा गया छूट ग्यारह परसेंट की दे दीजिए, यानी कि छः पे ग्यारह परसेंट, यानी कि छः का ग्यारह परसेंट जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स हो जाएगा, यानी बिकेगी कितने की वस्तु, फाइव पॉइंट थ्री फोर की बिकेगी। पाँच की खरीदी गई, पाँच दशमलव तीन चार की बेची जा रही है, यानी जीरो पॉइंट थ्री फोर का प्रॉफिट हो रहा है। पाँच पे जीरो पॉइंट थ्री फोर कितना हो जाएगा, आप कहेंगे चौंतीस बटे पाँच, देखो zero point three four five का कितना परसेंट है, आप कहेंगे zero point three four by five into hundred, यानी चौंतीस में डिवाइड करना, पाँच छक्के तीस, पाँच अट्ठे चालीस, यानी सिक्स पॉइंट एट परसेंट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। अगला प्रश्न टाइम एंड वर्क से पूछा इन्होंने, कहा गया ए एक चौथाई नौ दिन में कर लेता है, एक चौथाई नौ दिन में तो पूरा छत्तीस दिन में। बी उसी कार्य का दो बटे तीन भाग अट्ठाईस, दो बटे तीन अट्ठाईस तो एक बटे तीन चौदह, यानी पूरा काम बयालीस दिन में। अब कहा गया दोनों एक साथ करें, ए ए दिन में बी बी दिन में, तो दोनों मिलके ए गुणे बी बटे ए धन बी, यानी छत्तीस गुणे बयालीस बटे छत्तीस धन बयालीस, यानी कि अठहत्तर हो जाएगा। आप काट दो, छः से काटोगे तेरह आएगा, छः से काटोगे छः आ जाएगा, छः गुणे बयालीस दो सौ बावन बटे तेरह, तेरह इक्कनम तेरह, बारह एक सौ बाईस, तेरह नौया एक सौ सत्रह, बचेगा पाँच बटे तेरह, यानी उन्नीस सही पाँच बटे तेरह या दो सौ बावन बटे तेरह दिन में आपका आंसर आ जाएगा। मतलब इतने दिन में आंसर नहीं आ जाएगा, आंसर तो सेकंड में आएगा, लेकिन ये आंसर हो जाएगा। ये सब प्रश्न स्टार बैच का अगर आपको याद हो, कहा गया कि रेशियो ऑफ थ्री साइड्स, तीन साइड का रेशियो पाँच अनुपात तेरह अनुपात बारह दिया गया, तो लार्जेस्ट एंगल क्या होगा। आपको मैंने बताया कि अगर तीन साइड ए बी सी हो और किसी एक का स्क्वायर यानी बी का स्क्वायर बराबर ए का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर हो जाए, ये रूल मैंने बताया था कि इंपॉर्टेंट है, तो ये ट्राइंगल कैसा होता है, राइट एंगल ट्राइंगल होता है, और राइट एंगल ट्राइंगल का सबसे बड़ा कोण नब्बे अंश का होता है।
आपने कहा यहाँ पे तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर है, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, पच्चीस और एक सौ चौवालीस मिलके एक सौ उनहत्तर हो रहे हैं, यानी ये रूल फॉलो हो रहा है, यानी इसका सबसे बड़ा एंगल कितना हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री। ये कोण कैसा, ये त्रिभुज कैसा हो जाएगा, समकोण त्रिभुज, राइट। विपुल और मनीष भाई इन्वेस्ट करते हैं पंद्रह हज़ार और बीस हज़ार। एक लोग को बीस परसेंट ब्याज मिलता है वार्षिक, दूसरे को तीस परसेंट कंपाउंड इंटरेस्ट, दोनों को मतलब मिलता है कंपाउंड इंटरेस्ट। कहा गया टाइम पीरियड अगर तीन साल हो दोनों के लिए, तीन साल हो दोनों के लिए, तो आपसे कहा गया what will be total compound interest, Vipul और मनीष द्वारा टोटल जो मिलेगा इन दोनों को वो कितना मिलेगा। देखो अगर मैं बात करूँ बीस प्रतिशत का तीन साल में कितना मिलेगा, बीस परसेंट मतलब होता है कि पाँच अगर इन्वेस्ट करो तो छः मिल रहा है, ठीक। और तीस परसेंट का मतलब होता है कि अगर दस इन्वेस्ट करो तो तेरह मिल रहा है। आप एक बात बताओ, एक साल में दस का तेरह, अगर तीन साल की बात करें तो तेरह का क्यूब बटे दस का क्यूब, यानी इक्कीस सौ सत्तानवे बटे हज़ार, यानी कि तीन साल में हज़ार का इक्कीस सौ सत्तानवे हो जाएगा, यानी कि कितना रुपया ब्याज मिल जाएगा इनको, हज़ार रुपये अगर इन्होंने इन्वेस्ट करा हो तो इक्कीस सौ सत्तानवे रुपये इनका अमाउंट बन जाएगा, यानी हज़ार रुपये इन्वेस्ट करा हो तो ग्यारह सौ सत्तानवे रुपये ब्याज मिल जाएगा। ऐसे इनकी बात करें तो तीन साल में अगर इन्होंने एक सौ पच्चीस रुपये इन्वेस्ट करा हो तो दो सौ सोलह रुपये, यानी कि इनको एक सौ पच्चीस रुपये इन्वेस्ट करेंगे तो इक्यानवे रुपये ब्याज मिलेगा। अब इन्होंने इन्वेस्ट कितना करा है, एक सौ पच्चीस ना इन्वेस्ट करके करा कितना है, कित, कितना इन्वेस्ट करा है, पंद्रह हज़ार इन्वेस्ट करा है। पंद्रह हज़ार इसका कितना गुना है, एक सौ बीस गुना है, ठीक है, एक सौ बीस गुना, एक सौ बीस गुना, तो ब्याज कितना मिलेगा इसका एक सौ बीस गुना। यहाँ पे देखो हज़ार ना इन्वेस्ट करके बीस हज़ार इन्वेस्ट करा, यानी ब्याज भी बीस गुना मिलेगा। अगर इन्वेस्टमेंट बीस गुना है तो ब्याज भी बीस गुना। यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लो, बारह एक कम बारह, बारह नौ या एक सौ आठ और एक एक सौ नौ, यानी दस हज़ार नौ सौ बीस यहाँ ब्याज मिला। यहाँ पे ब्याज हो जाएगा दो सत्ते चौदह, दो नौ अट्ठारह एक उन्नीस और दो एक कम दो एक तीन, दो एक कम दो, यानी तेईस हज़ार नौ सौ चालीस यहाँ ब्याज। टोटल कितना मिला, नौ सौ, दस हज़ार नौ सौ बीस, तेईस हज़ार नौ सौ चालीस जोड़ोगे तो ये चौंतीस हज़ार आठ सौ साठ रुपये आपको ब्याज मिल जाएगा, चौंतीस हज़ार आठ सौ साठ रुपये ब्याज मिल जाएगा। स्टार बैच अगर आपने देखा होगा तो आपको ये पता होगा कि ये प्रश्न मैंने करवाया था, सेक ए माइनस कॉस ए की वैल्यू क्या होती है। सेक ए क्या होता है, वन अपॉन कॉस ए, और इसमें से कॉस ए घटाना है, हर बराबर कर लो तो ये ऊपर हो जाएगा वन माइनस कॉस स्क्वायर यानी sine square, sine square A को लिख लो sine A into sine A और बटे कॉस ए, साइन ए बटे कॉस ए कितना होता है, tan A into sine A, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कहा गया हाइट ऑफ सिलेंडर, यानी कि एक बेलन दिया गया जिसकी हाइट छः सेंटीमीटर ज़्यादा है इसकी रेडियस से, यानी कि हाइट जो है वो रेडियस से छः सेंटीमीटर ज़्यादा है। कहा गया इसकी रेडियस चौदह है, यानी कि हाइट कितनी हो जाएगी, बीस हो जाएगी। कहा गया वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम क्या होता है भैया, वॉल्यूम होता है आपका हमेशा कितना, पाई आर स्क्वायर एच, यानी कि बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर यानी कि चौदह गुणे चौदह और गुणे एच यानी कि बीस, सात दूनी चौदह, ये कितना हो गया चौवालीस गुणे चौदह, चौवालीस गुणे चौदह कितना होता है छः सौ सोलह, चौदह चौका हाँ छः सौ सोलह और गुणे बीस, ये कितना हो जाएगा जीरो बारह बत्तीस, यानी बारह हज़ार तीन सौ बीस। चूँकि वॉल्यूम है तो सेंटीमीटर क्यूब इसकी यूनिट हो जाएगी। सबको पता है ना ये सारी चीज़ें।
कहीं पे फील आए कि मेंस का पेपर कर रहे थे तो बताना, होए मेंस का पेपर। कहा गया पाई चार्ट जो है वो छः अलग अलग कंपनियों का टायर दिखाता है, मतलब कि कम कितना टायर बेचती हैं, ठीक है। कहा गया <clears throat> what is the sum of central angles formed by sectors representing tyres of company F and A. F और ए जो है, एफ और ए 28 और 12 परसेंट, ये 28% टायर बेचती है, 12%, यानी दोनों मिलकर 40%। आपको पता है 100% बराबर 360 होता है, तो 100% 360, एक मतलब यहाँ से 10% 36, तो 40% कितना हो जाएगा, 40 गुणे 36, यानी <laughs> चार गुणे छत्तीस, ठीक है। 10% बराबर 36, तो चालीस परसेंट कितना हो जाएगा, चार गुणे छत्तीस, चार गुणे छत्तीस कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस डिग्री। क्लियर। ए बी एक जीवा है किसकी, एक वृत्त की, जिसका डायमीटर बीस सेंटीमीटर का, डायमीटर बीस यानी कि रेडियस कितनी हो जाएगी, दस सेंटीमीटर। ये ए बी की लंबाई दे दी गई दस, ये भी दस है, रेडियस भी दस है। अब आपसे कहा गया जीवा पर केंद्र द्वारा आंतरित कोण कितना, आपको पता है ये अगर ड्रॉ करें तो ये भी रेडियस, ये भी दस, ये भी दस, ये भी दस, यानी कि तीनों ये जो भुजाएं हैं किसी भी त्रिभुज की वो बराबर हो गई। अब बराबर हो गई तो ये कैसा त्रिभुज हो जाएगा, इक्विलेटरल यानी समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज का हर कोण साठ अंश का, यानी इस जीवा द्वारा केंद्र पर बना कोण भी साठ अंश का हो जाएगा। कितने अंश का हो जाएगा, साठ अंश, साठ डिग्री का हो जाएगा। प्रश्न को ध्यान से देखो, थोड़ा छोटा क्योंकि बहुत बड़ा सा लिखा हुआ प्रश्न था। कहा गया two pie charts are given below, एक ये है एक ये है, ठीक है। देयर आर सिक्स डिपार्टमेंट, किसी ऑफिस में छः डिपार्टमेंट है। पाई चार्ट वन जो है वो नंबर ऑफ मेल्स अलग अलग डिपार्टमेंट में दिखाता है। Number of males in a particular department is shown as percentage of total number of males in these six departments, यानी कि किसी विशेष विभाग में पुरुषों की संख्या को इन छह विभागों में पुरुषों की संख्या के कुल प्रतिशत के रूप में दिखाया गया। पाई चार्ट टू जो है वो नंबर ऑफ फीमेल्स दिखाता है अलग अलग डिपार्टमेंट में, ठीक है। Number of females in a particular department is shown as a percentage of, ठीक है, यानी कि जो ये पाई चार्ट वन है, पाई चार्ट वन ये मेल दिखाता है, ये फीमेल दिखाता है किसी डिपार्टमेंट, मतलब टोटल मान लो एक्स महिलाएं हैं तो एक्स का कितना परसेंट डिपार्टमेंट ए में है, बी में कितना है, सी में कितना है, ये दिखाता है। ऐसे वाई अगर महिलाएं हैं तो वाई का ए दस परसेंट ए में है, चौदह परसेंट बी में है, अट्ठारह परसेंट सी में, ऐसा करके दिखाया गया। कहा गया ये बी और सी में पुरुषों की संख्या के बीच का अंतर छः सौ है और महिलाओं की संख्या के बीच का अंतर डी और ई का नौ सौ है, तो ए बी एफ में महिलाओं की संख्या, डी ई ए में पुरुषों की संख्या का योग बताओ। आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। आप मान लो टोटल भैया सौ एक्स पुरुष हैं और टोटल मान लो सौ वाई महिलाएं हैं। आपको प्रश्न में क्या दिया गया, कहा कि difference between number of males in B and C, B और सी में मेल, मेल ये वाला है, फीमेल ये वाला है। बी में फीमेल है बारह पर, बी में मेल है बारह परसेंट और सी में मेल है पंद्रह परसेंट, अंतर तीन परसेंट, सौ एक्स का तीन परसेंट यानी तीन एक्स यहाँ अंतर हो गया, और ये तीन एक्स बराबर नौ सौ दे दिया गया, यानी एक्स बराबर तीन सौ एक्स बराबर तीन सौ, यानी टोटल जो पुरुषों की संख्या है वो है तीन सौ गुणे सौ, यानी कि तीन सौ के बाद डुअल जीरो, यानी तीस हज़ार टोटल पुरुष। ऐसे अगर मैं कैलकुलेट करूँ इधर, कहा कि डी और ई में महिलाओं की संख्या का अंतर नौ सौ है, डी में अट्ठारह परसेंट महिलाएं, ई में पंद्रह परसेंट, अंतर तीन, तीन परसेंट सौ वाई का कितना, टोटल सौ वाई महिलाएं तो उसका तीन परसेंट तीन वाई, तीन वाई बराबर नौ सौ, यानी कि तीन वाई बराबर, अच्छा ये छः सौ था, सॉरी, तीन एक्स बराबर ये देखो छः सौ दिया गया था, यानी एक्स बराबर दो सौ, यानी ये बराबर बीस हज़ार हो जाता। ऐसे तीन वाई बराबर नौ सौ, वाई बराबर तीन सौ, यानी कि महिलाओं की संख्या टोटल कितनी हो गई, तीस हज़ार। टोटल पुरुषों की संख्या बीस हज़ार, महिलाओं की संख्या तीस। अब कहा गया ए बी एफ में महिलाओं की संख्या, ए बी एफ में महिलाओं की संख्या, ए में दस परसेंट, बी में चौदह परसेंट, चौबीस हो गया, और एफ पच्चीस, यानी उनचास परसेंट महिलाएं हो गई इधर। और डी ई ए में पुरुषों की संख्या, डी में बीस परसेंट, ई में बीस परसेंट, चालीस परसेंट, और ए में अट्ठारह, अट्ठावन परसेंट पुरुष हो गए। तो महिलाओं की संख्या बटे पुरुषों की संख्या आपको करना होता तो अनुपात निकालते, लेकिन यहाँ पे योग निकालना है तो तीस हज़ार का उनचास परसेंट, तीस हज़ार का उनचास परसेंट कितना हो जाएगा, चौदह हज़ार सात सौ, और बीस हज़ार का अट्ठावन परसेंट कितना हो जाएगा, ग्यारह हज़ार छः सौ। इन दोनों का योग पूछा गया था तो ग्यारह चौदह पच्चीस एक छब्बीस हज़ार तीन सौ टोटल हो जाएगा, यानी आपका आंसर कितना हो गया, छब्बीस हज़ार तीन सौ। कितना हो जाएगा, छब्बीस हज़ार तीन सौ। समझ आ गया होगा। सही बताऊं तो अभी तक बस एक प्रश्न मिला है डीआई वाला, ये जो लगा मुझे कि हाँ मेंस लेवल में डाल सकते हैं, बाकी आपको कोई प्रश्न ऐसा नहीं होगा जिसमें जरा सी भी दिक्कत हो। एक्स वाई बराबर माइनस छः, x cube plus y cube दिया गया, आपसे one upon x plus one upon y पूछा गया। One upon x power minus one यानी कि x plus one upon y power minus one यानी कि वाई, एक्स प्लस वाई पूछा गया, ठीक है। एक बात बताओ, एक्स प्लस वाई बराबर अगर हम सी मान लें तो एक्स इसका क्यूब कर दो तो ये मिलेगा x cube plus y cube यानी कि उन्नीस प्लस थ्री एक्स वाई यानी कि थ्री इंटू एक्स वाई की वैल्यू माइनस छः इंटू एक्स प्लस वाई यानी कि सी, ये बराबर हो जाएगा सी का क्यूब, यानी आपका हो गया उन्नीस माइनस अट्ठारह सी बराबर सी का क्यूब, यानी हम कह सकते हैं सी का क्यूब प्लस अट्ठारह सी बराबर उन्नीस, यानी हम सी बराबर क्या पुट करें कि ये उन्नीस हो जाए, सी बराबर एक। तो आपसे यही पूछा गया था एक्स प्लस वाई की वैल्यू जो कि हमने सी माना था, सी की वैल्यू कितनी हो गई, एक हो गई। बोलो क्लियर है सबको? बहुत सुंदर। अगला प्रश्न देखो, सुंदर सा प्रश्न है, नंबर सिस्टम का है, बहुत मतलब बहुत एक सेकंड का प्रश्न है। कहा गया चार सौ से सात सौ के बीच ऐसी कितनी संख्या है जिसमें छः दो बार आता हो। एक बात बताओ, चार सौ छाछठ एक संख्या हो जाएगी जिसमें छः दो बार आएगा, फिर पाँच सौ छाछठ हो जाएगी और फिर छः सौ छाछठ हो जाएगी। आपने कहा तीन ही बार हुआ, नहीं, आप ये भी देखो ना, छः सौ एक बार, छः सौ छः में कितनी बार आएगा, दो बार, छः सौ सोलह में कितनी बार आएगा, छः सौ छब्बीस में कितनी बार आएगा, छः सौ छत्तीस में कितनी बार आएगा, छः सौ छियालीस हो जाएगा, ऐसे छः सौ छप्पन हो जाएगा, छः सौ छाछठ छः सौ छाछठ हो गया है, छः सौ छिहत्तर हो जाएगा, छः सौ छियासी हो जाएगा और छः सौ छियानवे हो जाएगा। ऐसे अगर मैं बात करूं तो आप छः छः से स्टार्ट होने वाली संख्या ले लो, छः सौ इकसठ, छः सौ बासठ, छः सौ तिरसठ, छः सौ चौंसठ, छः सौ पैंसठ, छः सौ छाछठ आ चुका है, छः सौ सड़सठ, छः सौ अड़सठ और छः सौ उनहत्तर और छः सौ सत्तर में नहीं। अब बताओ टोटल कितनी संख्याएं हुई, तीन इधर हो गई, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, तीन अट्ठारह, दो बीस, कितना हो गई टोटल संख्याएं कितनी हो गई भाई साहब, बीस। समझ आ गया। देखो आपसे कहा गया एक प्रिज्म का आधार एक समकोण त्रिभुज है, भुजाएं नौ बारह पंद्रह है, इस प्रिज्म का आयतन इतना है तो ऊंचाई। देखो प्रिज्म के लिए जो आयतन होता है वो यानी वॉल्यूम जो होता है वो होता है area of base into height. ये बराबर आपको दिया गया है कितना, छः सौ अड़तालीस। अगर आप ट्रायंगल देखो नौ बारह पंद्रह राइट एंगल ट्रायंगल, तो इसकी एरिया हो जाएगी हाफ इंटू नौ गुणे बारह। आपको हाइट निकालनी थी, एच लिखे रहो, ये बराबर दिया गया सिक्स फोर एट। सॉल्व कर लो फटाफट आंसर आ जाएगा। दो से कटाइए छः हुआ, छः से काट दोगे एक सौ आठ, नौ से कटेगा ये बारह हो जाएगा, यानी हाइट कितनी आ गई, बारह सेंटीमीटर आपकी हाइट हो गई। आपकी नहीं, प्रश्न में जो प्रश्न पूछा गया था उसका। <laughs> ऐसे प्रश्न है तो क्या करोगे, ए प्लस बी छः, अभी अगर आप फॉर्मूले से करना चाहो तो अभी हमने पीछे किया है A cube plus B cube वाला फॉर्मूला जहाँ पे लगाया था, ए प्लस बी का होल क्यूब। अब देखो यहाँ पे तो आपको सीधे दिख रहा है ए बराबर पाँच बी बराबर एक, या बी बराबर पाँच ए बराबर एक, तो ए का क्यूब एक सौ पच्चीस, बी का क्यूब एक, एक सौ पच्चीस एक, एक सौ छब्बीस आपका उत्तर हो जाएगा। फटाक करके आंसर मार्क करो और आगे बढ़ जाओ, अगर नहीं बढ़ोगे तो पीछे रह जाओ। देखो कहा गया बी सी डी का वेतन दो तीन चार पाँच के अनुपात में है, उनके वेतन में बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस और पचास परसेंट की वृद्धि कर दी गई। डी का बढ़ा हुआ वेतन पाँच सौ साठ है, तो बी सी डी के मूल वेतन का योग कितना है, बी सी डी और ई, ये दिया गया वेतन। डी का वेतन कितना बढ़ता है, यहाँ पे दिया गया डी का वेतन जो आपके बढ़ता है वो चालीस परसेंट से बढ़ जाता है। देखो डी का वेतन चालीस परसेंट, चार का चालीस परसेंट एक दशमलव छः, यानी कि ये बढ़ के कितना हो गया पाँच दशमलव छः, पाँच दशमलव छः जो है वो पाँच सौ साठ है, तो आपसे मूल वेतन का योग यानी दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच पूछा गया। पाँच दशमलव छः बराबर पाँच सौ साठ यानी एक बराबर सौ, तो योग चौदह बराबर चौदह सौ आपका आंसर। इस प्रश्न में डाउट नहीं होना चाहिए, यहाँ पे बीच में डिवीजन का साइन है, ठीक है, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, डिवीजन ही है, डिवीजन, हाँ डिवीजन ही। देखो <clears throat> डिवीजन मतलब होता है root seven plus root five लिखा हुआ है और बटे में root seven minus root five. Division मतलब पलट के गुणा कर लो, यानी ये root fourteen minus root ten, इसमें रूट टू कॉमन ले लोगे तो बचेगा root seven minus root five, बचे ऐसे बटे ऐसे नीचे भी रूट टू कॉमन ले लोगे इसमें तो ये बचेगा root seven plus root five, और ये प्लस में root ten upon root five, root ten को लिख सकते हैं root five into root two बटे root five, root five root five cut गया, इससे ये कट गया, इससे ये कट गया, रूट टू से रूट टू कट गया, यानी आपका आंसर कितना है रूट टू और प्लस में वन, आपका आंसर कितना हो गया रूट टू प्लस वन। कहा गया कि बीस हज़ार और चालीस हज़ार रुपये साधारण ब्याज पे दस और पंद्रह प्रतिशत की दर से तीन वर्षों के लिए दिए जाते हैं। कुल साधारण ब्याज दस परसेंट पे तीन साल में तीस परसेंट, बीस हज़ार का तीस परसेंट छः हज़ार इधर ब्याज मिल गया। ऐसे चालीस हज़ार पे पैंतालीस परसेंट, चालीस हज़ार का पैंतालीस परसेंट कितना हो जाएगा? अट्ठारह हज़ार। आपको छः हज़ार इधर मिला था, अट्ठारह हज़ार इधर, यानी टोटल ब्याज कितना मिल गया? चौबीस हज़ार। प्रश्न को समझने में कहीं कोई दिक्कत हुई हो कमेंट में बताना। ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है। समबाहु त्रिभुज में आपको पता है अंतःवृत्त की त्रिज्या स्मॉल are बराबर होती है A by root two root three और ए बाई रूट थ्री होती है सरकम रेडियस, ये होती है इन रेडियस, ये होती है सरकम रेडियस। आपसे सर अंतःवृत्त की त्रिज्या पूछी गई A by root three two root three, यानी कि बारह बटे टू रूट थ्री करेंगे तो दो से एक कटेगा छः, छः में रूट थ्री का डिवाइड होगा टू रूट थ्री। अगर ये पूछा जाता तो टू रूट थ्री का दो गुना हो जाता, यानी कितना हो जाता? चार रूट तीन हो जाता अगर परिवृत्त पूछा जाता। पता नहीं क्या प्रश्न है। कहा गया height of solid cylinder is पैंतीस, circumference of its base is thirty seven more than radius. देखो सरकमफ्रेंस कितना होगा टू पाई are और माइनस are, इसका दिया गया सैंतीस। कहा गया वॉल्यूम निकालना है। यहाँ पे अगर मैं आर कॉमन ले लूँ तो टू पाई माइनस वन बचेगा। टू पाई माइनस वन का मतलब चौवालीस बटे सात माइनस एक, यानी कि सैंतीस बटे सात बराबर सैंतीस। सैंतीस सैंतीस कट गया, यानी रेडियस आ गई सात। रेडियस आपको पता है, हाइट आपको पता है, आपसे वॉल्यूम पूछा गया। वॉल्यूम हमेशा होता है पाई आर स्क्वायर एच, यानी बाईस बटे सात गुणे सात गुणे सात और गुणे एच पैंतीस। सात सात कट गया, बाईस गुणे पैंतीस सात सौ सत्तर हो जाएगा और गुणे सात, सात सौ सत्तर गुणे सात जीरो, सात सत्ता उनचास और चार तिरपन, यानी कि तिरपन सौ नब्बे वॉल्यूम है सेंटीमीटर क्यूब। वैदिक सिविलाइजेशन में मैंने एक फॉर्मूला आपको बताया था कि कॉस ए बटे साइन बी की वैल्यू, या कॉस ए बराबर साइन बी होता है अगर ए प्लस बी बराबर नब्बे, तो पचास चालीस नब्बे, यानी ये दोनों बराबर, यानी इसकी वैल्यू एक। ऐसे बताया था कॉसेक ए बराबर सेक बी होता है अगर ए प्लस बी बराबर नब्बे, तो अस्सी दस नब्बे, यानी ये दोनों कट जाएंगे, यानी कि इसकी वैल्यू तीन माइनस। आपको मैंने बताया था कॉसेक फोर्टी कितना होता है, कॉसेक फोर्टी को लिख सकते हैं cosec ninety minus fifty, cosec ninety minus theta sec theta, यानी ये हो जाएगा sec fifty, sec fifty, cos fifty into sec fifty cut गया, यानी कि ये बचा दो, तीन एक चार में से दो घटेगा, उत्तर आपका दो हो जाएगा। प्रश्न में क्या कहा गया, कहा गया ए बी सी डी के बीच बारह सौ पचास रुपये डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। कहा गया बी और डी का कुल हिस्सा ए और सी के कुल हिस्से के चौदह बटे ग्यारह के बराबर है, यानी बी प्लस डी जो है वो चौदह बटे ग्यारह हिस्सा है किसका, ए प्लस सी का। यानी अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से ग्यारह हटा के यहाँ लगा सकता हूँ, यानी बी प्लस डी को हम चौदह ले सकते हैं, ए प्लस सी को ग्यारह, टोटल कितना हो जाएगा पच्चीस। यानी ए प्लस सी अगर हम ले रहे हैं ग्यारह, बी प्लस डी चौदह ले रहे हैं, यानी A plus B plus C plus D बराबर पच्चीस, पच्चीस बराबर बारह सौ पचास, यानी एक बराबर पचास हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। कहा गया डी का हिस्सा ए के हिस्से का आधा, यानी डी बराबर ए बटे दो दिया गया। सी का हिस्सा ए के हिस्से का एक दशमलव दो गुना है, सी का हिस्सा ए के हिस्से का एक दशमलव दो गुना, यानी कि सी बराबर एक दशमलव दो ए आपको दिया गया। निकालना क्या है, ए बी सी डी का शेयर। अब देखो सबसे पहले आप क्या काम करो, देखो ए प्लस सी बराबर ग्यारह है, एक बराबर पचास, यानी ए प्लस सी बराबर पाँच सौ पचास हो गया, ए प्लस सी बराबर पाँच सौ पचास। ए और प्लस सी यानी कि one point two A plus A यानी टू पॉइंट टू ए बराबर पाँच सौ पचास, यानी ए बराबर कितना हो जाएगा, बाईस दूना चौवालीस, बाईस पंचे, यानी ए बराबर ढाई सौ, ए बराबर ढाई सौ। तो ये दोनों ऑप्शन, ये ऑप्शन तो गायब हो गया। ए बराबर ढाई सौ तो सी बराबर कितना हो गया भैया, इसका एक पॉइंट दो गुना यानी कि इससे पचास ज़्यादा, यानी सी बराबर तीन सौ, सी बराबर तीन सौ होना चाहिए, तो तीनों में सी बराबर तीन सौ हो गया, ठीक है, सी बराबर तीन सौ। अब देखो डी जो है एक आधा, यानी कि डी कितना हो गया, एक सौ पच्चीस हो गया। डी कहाँ पे एक सौ पच्चीस दिया गया, यानी ये गायब हो गया। अब ये दोनों ऑप्शन बचे और बचा कौन सा, बी प्लस डी बराबर कितना है, बी प्लस डी बराबर आपने कहा था कि चौदह है, चौदह मतलब बी प्लस डी बराबर चौदह और एक बराबर पचास, यानी बी प्लस डी बराबर कितना है सात सौ। आपने अभी निकाला कि भैया डी बराबर एक सौ पच्चीस है तो बी बराबर कितना हो जाएगा, बी प्लस डी सात सौ, डी बराबर एक सौ पच्चीस, यानी बी बराबर बी प्लस डी सात सौ, डी एक सौ पच्चीस, तो बी पाँच सौ पचहत्तर, यानी आपके सबकी वैल्यू आ गई तो पाँच सौ पचहत्तर ही, यानी बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। अच्छा, ऑप्शन से भी कर सकते थे आप लोग, बाद में कमेंट करने लग जाओगे ऑप्शन से कर सकते थे, कर सकते थे, बिल्कुल कर सकते थे। ए बी सी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड अगर ए हो तो उसका एरिया होता है root three by four into area side का स्क्वायर, ये बराबर दिया गया छत्तीस रूट तीन। आपसे मैंने हमेशा बताया है कि ए स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस तो ए बराबर बारह। आपसे कहा गया रेडियस ऑफ सर्कल सरकमस्क्राइबिंग यानी कि सरकम रेडियस बतानी। आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि अगर साइड दी हो तो सरकम रेडियस बराबर होती है साइड बटे रूट तीन, बारह बटे रूट तीन करोगे कितना हो जाएगा चार रूट तीन। अगर इन रेडियस पूछी जाती तो उसका आधा, सरकम रेडियस का आधा होती है इन रेडियस, यानी कि हम कह सकते हैं कि इन रेडियस का दो गुना होता है सरकम रेडियस। मचा दो हंगामा, कर दो प्रश्न को। सौ लीटर मिक्सचर था, दूध और पानी दो अनुपात तीन के अनुपात में थे। मिक्सचर का दस लीटर निकाला जाता है, दूध से बदल दिया जाता है, फिर यह प्रक्रिया दो बार दोहराई जाती है, यानी कि निकलता दूध कम है, जुड़ता ज़्यादा है। यानी आपसे क्या काम पूछा गया, आपसे पूछा गया कि ये प्रक्रिया दो बार और दोहराई जाए, यानी टोटल तीन बार हो, तो अंतिम मात्रा दूध की कितनी होगी। आप क्या काम किया करो कि जो ऐड किया जाए उसको छोड़ दो, दूध हम ऐड कर, दूध छोड़ दो, यानी आप पानी पे कैलकुलेट करो। पानी सौ का दो अनुपात तीन के अनुपात में, यानी कि चालीस लीटर दूध साठ लीटर पानी, यानी पानी कितना था साठ लीटर। हमने कहा कि मिक्सचर का हम दस लीटर निकालते हैं, दस लीटर निकालने का मतलब सौ में से दस यानी कि एक बटे दसवां हिस्सा निकालते हैं, यानी एक बार प्रक्रिया अगर दोहराएंगे तो नौ बटे दस हिस्सा बचेगा। ये प्रक्रिया एक बार दोहराएं नौ बटे दस, दो बार नौ बटे दस का स्क्वायर, तीन बार दोहराते हैं यानी तीन बार करते हैं यानी नौ बटे दस का क्यूब, इतना बचेगा वाटर लास्ट में, यानी कि नौ का क्यूब सात सौ उनतीस बटे एक हज़ार गुणे साठ, ये कटा ये कटा, यानी कि सात दशमलव दो नौ गुणे छः लीटर बचेगा आपका लास्ट में क्या वाटर। गुणा कर दो, छः नवाई चौवन, छः दूनी बारह, पाँच सत्रह और छः सते बयालीस एक तैंतालीस, यानी तैंतालीस पॉइंट सात चार लीटर बचता है मिक्सचर में वाटर, यानी बचा बचा हुआ हिस्सा कितना छप्पन पॉइंट दो छः लीटर क्या बचेगा छप्पन पॉइंट दो छः लीटर क्या बचेगा दूध, और सौ लीटर टोटल मिक्सचर है उसमें छप्पन पॉइंट दो छः लीटर दूध है, यानी परसेंट में छप्पन पॉइंट दो छः परसेंट हो जाएगा। Sine square theta minus cos square theta की वैल्यू पूछी गई। देखो रूट थ्री, ये प्रश्न हजार बार पूछा जा चुका है। रूट थ्री तीन में डिवाइड करेगा ये रूट थ्री हो जाएगा। टेन थीटा कितना होता है, साइन थीटा बटे कॉस थीटा बराबर root three sine theta. Sine theta sine theta cut गया, यानी कॉस थीटा बराबर हो गया वन अपॉन रूट थ्री। आपसे पूछेगा sine square theta minus cos square theta, sine square theta को लिख सकते हैं one minus cos square theta, one minus cos square theta minus cos square theta, यानी one minus two cos square theta लिखा हुआ है। कॉस स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा one minus two into one by three, यानी one minus two by three, एक में से दो बटे तीन घटाएंगे उत्तर एक बटे तीन, दिमाग में रख लो। एक वस्तु है चौवन हज़ार एक सौ बीस की बेचते हैं, बारह परसेंट और अट्ठारह परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद मार्केट प्राइस बताओ। देखो बारह अट्ठारह का सक्सेसिव कितना हो जाएगा, बारह प्लस अट्ठारह माइनस बारह गुणे अट्ठारह बटे सौ, यानी तीस में से बारह गुणे अट्ठारह दो सौ सोलह बटे सौ यानी टू पॉइंट वन सिक्स घटा देंगे, यानी बचेगा कितना सत्ताईस पॉइंट आठ चार परसेंट का डिस्काउंट दिया गया। सत्ताईस पॉइंट आठ चार परसेंट का डिस्काउंट देने का मतलब कि हम बेच रहे हैं चौवन चौवन नहीं ए, ये बेच रहे हैं बहत्तर पॉइंट एक छः में बेच रहे हैं, बहत्तर पॉइंट एक छः परसेंट में बेच रहे हैं, बहत्तर पॉइंट एक छः परसेंट है चौवन हज़ार एक सौ बीस, तो आपसे हंड्रेड परसेंट पूछा गया, हंड्रेड परसेंट पूछा गया। अब आप ऐसे निकाल सकते हो एक परसेंट कैलकुलेट करके हंड्रेड परसेंट, अदरवाइज देखो एक्स रुपये था, बारह परसेंट का डिस्काउंट देखो अट्ठासी बटे सौ यानी बाईस बटे पच्चीस की वस्तु बची, अट्ठारह परसेंट का डिस्काउंट यानी कि बयासी बटे सौ यानी इकतालीस बटे कितने की बची पचास, ये बराबर दिया गया चौवन हज़ार एक सौ बीस। मैं क्या काम करता, अगर मुझे करना होता तो मैं ग्यारह से काट देता, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह चौको चौवालीस, दस एक सौ एक, ग्यारह नौ निन्यानवे, ये उनचास सौ बीस हो जाता। इकतालीस से काटता, इकतालीस इक्कम इकतालीस, इकतालीस दूना बयासी, एक सौ बीस हो जाता, दो से काटता ये साठ हो जाता, साठ गुणे पचास तीन हज़ार और गुणे पच्चीस पचहत्तर हज़ार हो जाता अंकित मूल्य। क्लियर। कहा क्या गया कि इसको सॉल्व करना है, यहाँ पे बटे एक बार है, कॉस थीटा बटे sine theta plus sine theta बटे कॉस थीटा, हर बराबर कर लो, कॉस को कॉस में गुणा कॉस स्क्वायर थीटा, साइन का साइन में गुणा साइन स्क्वायर थीटा, बटे में sine theta into cos theta, हर का आपस में गुणा। ऊपर कितना हो गया वन, वन बटे sine theta cosec theta, one upon cos theta sec theta, उत्तर कितना हो गया cosec theta into sec theta. Simplify करना है, थ्री इंटू साइन स्क्वायर तीस, तीन गुणे साइन तीस की वैल्यू एक बटे दो उसका स्क्वायर एक बटे चार प्लस एक बटे पंद्रह गुणे कॉस सिक्सटी की वैल्यू एक बटे दो उसका स्क्वायर एक बटे चार माइनस टू इंटू सेक पैंतालीस की वैल्यू रूट टू उसका स्क्वायर, ये तीन बटे चार लिखा हुआ है प्लस एक बटे साठ, हर बराबर कर लो तो पंद्रह से गुणा हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस और एक छियालीस बटे साठ लिखा हुआ है, यानी कि छियालीस बटे साठ को लिख सकते हैं तेईस बटे बीस।
और माइनस चार, तेईस बटे बीस माइनस चार, तो हो जाएगा तेईस माइनस अस्सी, तेईस माइनस अस्सी। सही हमने किया है। थ्री इंटू साइन स्क्वायर तीस यानी कि तीन इंटू एक, ये तीन बटे पाँच कर लेना, ठीक है, ये तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच, यानी तीन बटे पाँच यानी तीन बटे पंद्रह, यानी कि ये आपका एक बार सही कर लो। थ्री साइन स्क्वायर तीस यानी कि तीन गुणे एक बटे चार प्लस एक बटे पाँच, तीन बटे पाँच यहाँ कर लो, ये प्रश्न सही में तीन बटे पाँच है, तीन बटे पाँच गुणे कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी का अभी हमने करा था एक बटे चार minus two into root two का स्क्वायर यानी कि टू इंटू टू यानी कि फोर। ये लिखा हुआ है तीन बटे चार, ये लिखा हुआ है तीन बटे बीस, हर बराबर करोगे पंद्रह तीन अट्ठारह बटे बीस आएगा और इसमें से घटाना है चार, अट्ठारह बटे बीस यानी कि नौ बटे दस लिखा हुआ है, नौ माइनस चालीस यानी कि माइनस इकतीस बटे दस आपका उत्तर हो जाएगा। क्लियर। इक्वेशन सॉल्व करना है, two x plus three y दिया गया, three x minus two y, यहाँ पे दो से गुणा कर दो, यहाँ पे तीन से गुणा करके जोड़ दो, तो ये चार एक्स यहाँ नौ एक्स तेरह एक्स बराबर ये कितना हो जाएगा चौबीस और पंद्रह उनतालीस, यानी एक्स बराबर तीन हो जाएगा। एक्स बराबर तीन अगर यहाँ पे रखोगे तो छः प्लस तीन वाई बराबर बारह यानी तीन वाई बराबर छः यानी वाई बराबर दो, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मुझे समझ नहीं आता कि क्या प्रश्न में पूछा गया, इसमें कहा गया एक कोन का वॉल्यूम जिसकी बेस रेडियस are है, हाइट एच है, तो इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा एक बटे तीन पाई गुणे आर स्क्वायर गुणे एच, ये बराबर चार सौ है। कहा गया एक दूसरा कोन है जिसकी बेस रेडियस टू आर हो जाए यानी कि फोर आर स्क्वायर तब हो जाएगा, यहाँ पे आर की जगह पे टू आर रखोगे और एच एच है तो इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा एक बटे तीन पाई इंटू रेडियस का स्क्वायर और इंटू हाइट, यहाँ पे चार का गुणा हुआ एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच की वैल्यू चार सौ, तो four into one by three pi r square h की वैल्यू चार सौ गुणे चार यानी सोलह सौ। क्लियर हो गया भैया, क्लियर हो गया। एक व्यक्ति है, इंसान है, कहा गया एक इंसान है जो एक पॉइंट आठ मीटर लंबा है, sorry a an person one point eight metre tall, इस एक पॉइंट आठ मीटर लंबा व्यक्ति है, वो एक टावर से थर्टी रूट थ्री मीटर की दूरी पे है। कहा गया उसकी आई से टॉप ऑफ द टावर का जो एलिवेशन एंगल बनता है, यानी एलिवेशन मतलब ऊपर की तरफ देखना पड़ता है, ये तीस डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई या टावर की ऊंचाई बतानी है। देखो तीस अंश, ये तीस रूट तीन है, अगर ये तीस रूट तीन है ये वाला, तो ये भी तीस रूट तीन हो जाएगा। ये तीस अंश है, आपको पता है अगर ये तीस अंश होता है तो आधार जो होता है यानी ये वाला, ये लंब का रूट थ्री गुना होता है, यानी कि तब लंब कितना हो जाएगा तीस, ये तीस है, ये वन पॉइंट एट है, यानी मीनार पूरा कितना हो जाएगा इकतीस पॉइंट आठ का। क्लियर। इस प्रश्न में तो बहुत कुछ करना था। फाइव साइन स्क्वायर सिक्सटी यानी पाँच गुणे रूट तीन बटे दो का स्क्वायर तीन बटे चार प्लस सेवन साइन स्क्वायर पैंतालीस यानी seven into one by two plus eight cos square पैंतालीस यानी eight into one by two, सात बटे दो धन आठ बटे दो ये पंद्रह बटे दो हो जाएगा, और इधर पंद्रह बटे चार यानी कि पंद्रह बटे चार लिखा। यहाँ पे दो से गुणा कर दो यानी ये तीस बटे चार लिखा, पंद्रह बटे चार धन तीस बटे चार, पैंतालीस बटे चार आपका उत्तर हो जाएगा। ये भी ट्रिगो का प्रश्न पूछा गया। Sine A cos B, sine A बराबर कॉस बी कब, ए प्लस बी नब्बे, अट्ठावन बत्तीस नब्बे, यानी इसकी वैल्यू ए प्लस। ऐसे साइन ए बराबर कॉस बी अगर ए प्लस बी बराबर नब्बे लिख लो ना कहीं पे, साइन ए बराबर होता है कॉस बी के अगर ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री हो, ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, बयालीस अड़तालीस नब्बे, तो ये तीन हो गया, तीन तीन छः आपका उत्तर हो गया। क्लियर। कुछ लोग जानना चाह रहे थे कि रोहित की इनकम कितनी है, देख लो रोहित की इनकम, रोहित की इनकम बत्तीस हज़ार रुपये साल की है, तीस परसेंट वो खर्चा करता है, बचत तीस परसेंट खर्चा यानी सत्तर परसेंट बचत, बत्तीस हज़ार का दस परसेंट बत्तीस सौ, सत्तर परसेंट बत्तीस सौ गुणे सात यानी इक्कीस हज़ार में चौदह सौ और जोड़ देंगे यानी आपका कितना हो जाएगा इक्कीस एक बाईस हज़ार चार सौ आपका उत्तर हो जाएगा। अब देखो ये प्रश्न जो है सबसे अच्छा प्रश्न अभी तक का है। कहा गया एस वन एस टू दो सीरीज दी गई, उनके जो कॉमन टर्म्स हैं उनका क्या पूछा गया, योग पूछा गया। समझिएगा। <clears throat> देखो अगर हम एस वन सीरीज को विस्तार से लिखें तो लिखा है दो नौ सोलह, ऐसे फिर कितना आ जाएगा तेईस, सात सात का डिफरेंस, फिर तीस, फिर सात, फिर सैंतीस, फिर सात चौवालीस, डॉट डॉट डॉट। अगर एस टू को विस्तार से लिखें तो लिखा है सात ग्यारह पंद्रह उन्नीस, चार चार का डिफरेंस तेईस, सत्ताईस, इकतीस, पैंतीस, उनतालीस, तैंतालीस, सैंतालीस, फिर ऐसे इक्यावन, ऐसे पचपन, चार चार का डिफरेंस ले लो, ऊपर वाले का दो चार टर्म और ले लो, चौवालीस सात इक्यावन हो जाएगा, ठीक है, ऐसे अट्ठावन हो जाएगा। अब बताओ एक बात बताओ, अगर मैं पहला कॉमन टर्म की बात करूं दोनों सीरीज में तो तेईस है, ये एस वन सीरीज है, ये एस टू सीरीज है, मैंने दोनों सीरीज को बस लिख दिया है। दूसरे कॉमन टर्म की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे इक्यावन दिख रहा है आपको और यहाँ पे इक्यावन दिख रहा है, ठीक है, यानी पहला टर्म एक तेईस है, दूसरा कॉमन टर्म इक्यावन है, यानी अगर कॉमन टर्म्स का योग निकालना है यानी तेईस इक्यावन ऐसे आगे भी हो जाएगा। अब आपको क्या काम करना है, जो कॉमन टर्म्स आए उसका पहला टर्म क्या है तेईस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है अट्ठाईस। आपको पता चल गया पहला टर्म, कॉमन डिफरेंस पता चल गया। ऐसे अगर अगला कॉमन टर्म की बात करेंगे तो वो हो जाएगा उन्यासी, देख लेना अगला कॉमन टर्म उन्यासी हो जाएगा। अगर मैं निकालूं तो देखो अट्ठावन, फिर चार जोड़ दो, सात जोड़ दो पैंसठ, फिर सात जोड़ दो बहत्तर, फिर सात जोड़ दो उन्यासी, फिर ऐसे इसमें चार चार जोड़ दो पचपन, उनसठ, तिरसठ, सड़सठ, इकहत्तर, पचहत्तर, उन्यासी, यानी कि अगला कॉमन टर्म उन्यासी। यानी कि अगर हम बात करें कॉमन टर्म्स की तो देखो आपने कहा कॉमन टर्म्स तेईस आया, इक्यावन आया, फिर उन्यासी आया, यानी कि जो कॉमन टर्म्स है उनका पहला टर्म तेईस आ गया और कॉमन डिफरेंस अट्ठाईस आ गया। अब आपको पहला टर्म पता चल गया, आपको कॉमन डिफरेंस पता चल गया। अब अगर पदों की संख्या पता हो जाए तो आपको पता है कि पदों की संख्या अगर पता चल जाए तो एरिथमेटिकल प्रोग्रेशन यानी अंकगणितीय श्रेणी का योग होता है एन बाई टू, पदों की संख्या बटे दो, इंटू इंटू कितना, into A plus N, sorry Two A plus N minus one into D. एक फॉर्मूला और होता है, ए प्लस एल लिख सकते हैं। अब देखो आपने कहा अब यहाँ पे पदों की संख्या कैसे निकलेगी, मैंने कहा गुरु चिंता बिल्कुल नहीं करनी। आपने कहा कैसे, मैंने कहा दोनों का लास्ट टर्म जो दिया गया है इसका छोटा वाला बताओ कौन सा। आपने कहा 632, मैंने कहा ठीक है, जो लास्ट टर्म होगा वो 632 से तो पहले ही मिल जाएगा, क्योंकि 632 के बाद एक सीरीज में टर्म ही नहीं होंगे। यानी आप कह सकते हैं अगर इसका लास्ट टर्म मैं मानूँ, यानी nth term मानूँ, nth term मैं मानूँ कुछ भी हो तो वो 632 से छोटा होगा। अब इसका nth term कितना हो जाएगा, A plus N minus one into D, जो कॉमन टर्म्स है उनका nth term कितना हो जाएगा, A plus N minus one into D, और वो हमेशा 632 से तो छोटा होगा। ए कितना दिया गया 23 plus N minus one into D की वैल्यू कितनी दी गई भैया 28, ये बराबर 600, ये लेस देन और इक्वल टू 632। इसमें से 23 घटेगा 609 हो जाएगा। 28 से डिवाइड करो, 28 से डिवाइड करोगे 28 दूना छप्पन और चार उनचास, अट्ठाईस इक्यानवे अट्ठाईस, यानी कि इक्कीस पॉइंट समथिंग, यानी एन माइनस वन जो है वो लेस देन और इक्वल टू इक्कीस पॉइंट, यहाँ पे अट्ठाईस दूना छप्पन हुआ था, चार उनचास, अट्ठाईस इक्यावन अट्ठाईस, इक्कीस दो सौ दस और अट्ठाईस सत्ते जाएगा, अट्ठाईस सत्ते, यानी कि इक्कीस पॉइंट सात से एन माइनस वन कम या बराबर होगा, यानी एन की जो वैल्यू होगी वो बाईस पॉइंट सात से कम या बराबर होगी। अब एन है पदों की संख्या, पदों की संख्या क्या डेसिमल में हो सकती है, नहीं हो सकती, यानी पदों की संख्या बाईस पॉइंट सात से अगर कम है या बराबर हो सकती है तो यहाँ पे पॉसिबल वैल्यू क्या है, एन को आपको पूर्णांक लेना पड़ेगा, यानी एन बराबर बाईस हो, एन बराबर आपका बाईस, यानी अब आपको पता चल गया पहला टर्म तेईस, कॉमन डिफरेंस अट्ठाईस और पदों की संख्या बाईस। इस फॉर्मूले में रखो आपका सम आ जाएगा, यानी सम बराबर हम कह सकते हैं कितना हो जाएगा एन बाई टू, यानी बाईस बटे दो ग्यारह गुणे में टू ए, टू ए यानी कि तेईस दूना छियालीस और प्लस में N minus one into D, N minus one यानी इक्कीस और गुणे डी कितना था अट्ठाईस। इसी को सॉल्व करना, छियालीस प्लस इक्कीस गुणे अट्ठाईस, अगर मैं अट्ठाईस गुणे बीस कहूँ तो पाँच सौ साठ, पाँच सौ साठ में अट्ठाईस जोड़ देंगे यानी पाँच सौ अट्ठासी, पाँच सौ अट्ठासी प्लस छियालीस कितना हो जाएगा, पाँच सौ अट्ठासी और छः पाँच सौ चौरानबे, पाँच सौ चौरानबे में अगर हम चालीस जोड़ेंगे तो छः सौ चौंतीस मिल जाएगा, यानी आपका सम आ गया ग्यारह गुणे छः सौ चौंतीस। सॉल्व कर लो, ग्यारह चौको चौवालीस, हासिल आएगी चार, ग्यारह तिया तैंतीस, चार सैंतीस, हासिल आएगी तीन, ग्यारह छक्के छाछठ और तीन उनहत्तर, यानी आपका योग कितना आ गया उनहत्तर सौ चौहत्तर। I think ये प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, समझ आ गया ना। कहा गया ए अकेले किसी कार्य का दो बटे पाँच हिस्सा बारह दिन में, यानी दो बटे पाँच हिस्सा अगर बारह दिन में तो एक बटे पाँच छः दिन में, यानी पूरा काम तीस दिन में। कहा गया बी जो है वो पच्चीस परसेंट ज़्यादा इफिशियंट है, पच्चीस परसेंट ज़्यादा इफिशियंट किससे, ए से। अगर ए चार यूनिट करता है तीस दिन में काम होता है, यानी एक सौ बीस यूनिट टोटल वर्क मान लो। आपसे कहा गया बी जो है पच्चीस परसेंट ज़्यादा इफिशियंट है, यानी बी अब काम करता है चार से पच्चीस परसेंट ज़्यादा, यानी बी करता है एक दिन में पाँच यूनिट, पाँच यूनिट अगर एक दिन में करता है बी आगे।
कहा सी अकेले बारह दिन कम में बी से कर देता है काम, यानी कि अगर बी की बात करें तो बी 120 यूनिट कितने दिन में करेगा, 24 दिन में, पाँच यूनिट पर डे करते हुए। और सी जो इससे है, सी जो है वो इससे बारह दिन कम लेता है, यानी सी एक दिन में, अरे देखो चौबीस से बारह दिन कम, यानी सी बारह दिन में 120, यानी सी एक दिन में दस यूनिट करता है। कहा गया डी जो है वो पच्चीस परसेंट लेस इफिशियंट है सी से, यानी कि जो डी है वो सी से पच्चीस परसेंट कम, यानी कि दस से पच्चीस परसेंट कम, यानी डी एक दिन में करता है साढ़े सात। अब कहा गया अगर वो सारे एक साथ काम करें तो कितने दिन में खत्म हो जाए, ए करता है चार, बी करता है पाँच, दोनों मिलकर नौ, दस, उन्नीस, सात, छब्बीस पॉइंट पाँच, यानी एक सौ बीस टोटल काम है, हो रहा है एक दिन में छब्बीस पॉइंट पाँच, तो टोटल दिन कितने लगेंगे, बटे छब्बीस पॉइंट पाँच, दो से गुणा कर दो, ये हो गया दो सौ चालीस बटे तिरपन, यानी इतने दिन लगेंगे। आपका उत्तर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। देखो दो वस्तुओं का सेलिंग प्राइस सेम है, ए को अट्ठाईस परसेंट फायदे पे बेचा गया, बी को दो परसेंट नुकसान पे बेचा गया, टोटल सेलिंग प्राइस अड़तालीस हज़ार छः सौ चालीस। ठीक है, <clears throat> देखो टोटल सेलिंग प्राइस कितना है, अड़तालीस हज़ार छः सौ चालीस, यानी कि जब दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है तो हम कह सकते हैं कि एक का सेलिंग प्राइस चौबीस हज़ार तीन सौ बीस हो जाएगा। एक को अट्ठाईस परसेंट प्रॉफिट, ए को अट्ठाईस परसेंट प्रॉफिट पे बेचा गया और विक्रय मूल्य इतना है, तो हम कह सकते हैं ए का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, गुणे सौ बटे एक सौ अट्ठाईस। सेम चीज़ अगर मैं बी के निकालूँ तो चौबीस हज़ार तीन सौ बीस विक्रय मूल्य है, उसका दो परसेंट नुकसान हो रहा है, दो परसेंट नुकसान होने का मतलब कि इसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, गुणे सौ बटे अट्ठानवे। इन दोनों का आपको सम पूछा गया, कर लो सॉल्व कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब ये देखो सम नहीं पूछा गया, ये पूछा गया अलग अलग, तो चार से काट दो, चार से पच्चीस हो जाएगा, चार से ये बत्तीस हो जाएगा मेरे हिसाब से, दो से काट दो, ये चार से काट दो, चार अट्ठे बत्तीस, चार से काटोगे छः हज़ार अस्सी हो जाएगा, आठ से काटोगे आठ सत्ते छप्पन और ये आठ छः अड़तालीस, साढ़े सात सौ साठ हो जाएगा, पच्चीस गुणे सात यानी एक सौ पचहत्तर, सत्रह हज़ार पाँच सौ और पंद्रह सौ और जुड़ जाएगा, यानी कि उन्नीस हज़ार पहले का मूल्य हो गया। ए का मूल्य आ गया तो बी निकालने की ज़रूरत नहीं थी, आपका आंसर आ जाता। दो टेरन्स हैं यानी दो रेलगाड़ियाँ हैं, लंबाइयाँ साढ़े चार सौ साढ़े तीन सौ मीटर है, वह एक दूसरे की तरफ मूव कर रही हैं एक सौ बासठ और एक सौ आठ की स्पीड से, उनके बीच की दूरी तीन सौ मीटर है, कितनी देर में वो एक दूसरे को पार कर जाएंगे। देखो एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे, दोनों के बीच की दूरी अभी है तीन सौ मीटर, इसकी लंबाई है साढ़े चार सौ और इसकी लंबाई है तीन सौ। अब अगर इन दोनों को पार करना है एक दूसरे को तो टोटल दूरी तय करनी पड़ेगी साढ़े चार सौ प्लस तीन सौ प्लस तीन सौ, यानी हज़ार पचास दूरी तय करनी है। अगर एक दूसरे की तरफ आ रही है तो उनकी स्पीड जो हो जाएगी वो रिलेटिव स्पीड जो है वो दोनों का योग हो जाएगी, यानी एक सौ बासठ प्लस एक सौ आठ, यानी एस बराबर हो जाएगी S one plus S two, यानी कि दो सौ सत्तर किलोमीटर प्रति घंटे। इसको मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से कर देंगे गुणा, तो अट्ठारह इक्कम अट्ठारह, अट्ठारह पंचानबे, यानी स्पीड हो गई पचहत्तर मीटर पर सेकंड। तो समय कितना लगेगा, दूरी बटे स्पीड, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ बयालीस, तीन से बयालीस में डिवाइड करेंगे चौदह सेकंड, उत्तर आ जाएगा।
इससे कौन बड़ा है, क्यूब रूट बारह से कौन बड़ा है? अब देखो आप पहले लिखो क्यूब रूट बारह। अब मैं कोई एक संख्या निकाल रहा हूँ, सबसे पहले चौथा ऑप्शन सबसे बड़ा सा डिजिट दिख रहा है, मैंने उठाया, ये लिखा हुआ तैंतीस हज़ार दो सौ चौदह के पावर एक बटे बारह, ट्वेल्थ रूट मतलब होता है एक बटे बारह। ये लिखा हुआ बारह के पावर एक बटे तीन। अब दोनों का पावर बराबर कर लो, यानी कि दोनों का पावर यहाँ बारह है यहाँ तीन है, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं बारह के पावर चार के पावर एक बटे बारह लिख सकते हैं। अब देखो बारह के पावर चार, बारह का क्यूब कितना होता है सत्रह सौ अट्ठाईस, और सत्रह सौ अट्ठाईस में फिर बारह से गुणा कर देना, बारह से गुणा करोगे बारह अट्ठे छियानवे, बारह दूना चौबीस नौ तैंतीस, ठीक है, और बारह सत्ते चौरासी और तीन सतासी, बारह इक्यानवे बारह और आठ बीस। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक बार आप गुणा करके देख लेना, सत्रह सौ अट्ठाईस गुणे बारह कितना होता है, यानी बारह के पावर चार कितना होता है बीस हज़ार सात सौ छत्तीस। आपने कहा ये लिखा हुआ बीस हज़ार सात सौ छत्तीस के पावर एक बटे बारह, और पूछा गया था इससे बड़ा, इसकी वैल्यू है इतना, इसकी वैल्यू है इतना, पावर हटा दो दोनों, बीस हज़ार सात सौ छत्तीस बड़ा है कि तैंतीस हज़ार दो सौ चौदह? आपने कहा तैंतीस हज़ार दो सौ चौदह, यही तो पूछा गया था कौन सा बड़ा है, आपने कहा ये एक वैल्यू है, आपसे कोई एक बड़ा होता, आपने चौथा ऑप्शन उठाया वही बड़ा निकल गया, मार्क करो आगे बढ़ो, खत्म। दो ट्राइंगल्स हैं सिमिलर है, कहा गया एरिया बी ए सी का पी क्यू आर का पच्चीस और छत्तीस है, आपको बताया गया बी ए बराबर इतना तो पी क्यू बराबर कितना होगा, आपको बताना है फटाफट। मैंने आपको बताया सिमिलर ट्राइंगल्स के जो एरिया का रेशियो होता है उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स के स्क्वायर के बराबर होता है। बी ए सी सिमिलर है पी क्यू, तो बी ए बटे पी क्यू बराबर हम कह सकते हैं, यानी बी ए बटे पी क्यू का जो स्क्वायर होगा वो इनकी एरिया के रेशियो के बराबर होगा। बी ए सी का एरिया पच्चीस, पी क्यू आर का एरिया छत्तीस, यानी ये पच्चीस बटे छत्तीस है, इसका स्क्वायर जो है पच्चीस बटे छत्तीस है, यानी हम कह सकते हैं बी ए बटे पी क्यू कितना हो जाएगा पाँच बटे छः, बी ए बराबर चार, यानी यहाँ पे रख दो चार, तो यहाँ से पी क्यू बराबर हो जाएगा छः चौको चौबीस बटे पाँच, यानी कि चार दशमलव आठ। देखो कहा गया ये जो बार चार्ट है वो अलग अलग दुकानदारों द्वारा अलग अलग वस्तुओं को बेचने में जो छूट परसेंट दिया जाता है वो दिखाया गया है। कहा गया उनके विक्रय मूल्य जो है ए वन के लिए चार सौ बीस, ए टू के लिए छः सौ, ए थ्री के लिए सही कर लेना यहाँ पे आठ सौ सोलह है। फिर ए फोर के लिए यहाँ पे अगर मैं लिखूँ तो यहाँ पे A one A two A three का सबका विक्रय मूल्य जो दिया गया वो चार सौ बीस है, छः सौ है, आठ सौ सोलह है, आठ सौ पच्चीस है, चार सौ पच्चीस है, आठ सौ है और आठ सौ चालीस है। डिस्काउंट परसेंट अगर मैं ए सेवन से शुरू करूँ, ए सेवन ने चालीस परसेंट का डिस्काउंट दिया यानी साठ परसेंट पे बेचा, साठ परसेंट बराबर आठ सौ चालीस, एक परसेंट कितना हो जाएगा साठ परसेंट आठ सौ चालीस, एक परसेंट कितना हो जाएगा एक सौ, आठ सौ चालीस में साठ से डिवाइड करें यानी चौदह, यानी हंड्रेड परसेंट चौदह सौ, यानी कि अंकित मूल्य इसके लिए इतना। इसने बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, बीस परसेंट यानी कि अस्सी परसेंट आठ सौ, हंड्रेड परसेंट हज़ार।
सी ए फाइव की बात करें पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट यानी पचासी पे बेचा, पचासी परसेंट चार सौ पच्चीस यानी एक परसेंट पाँच यानी हंड्रेड परसेंट पाँच सौ। इसके लिए बात करें ए फोर के लिए पैंतालीस परसेंट का डिस्काउंट यानी बेचा कितने पचपन परसेंट, पचपन परसेंट बराबर आठ सौ पच्चीस, एक परसेंट कितना हो जाएगा पचपन से देखो ग्यारह पच्चीस पचपन, ग्यारह सत्तर सतहत्तर या पचहत्तर, एक परसेंट बराबर पंद्रह यानी इसके लिए हंड्रेड परसेंट हो जाएगा पंद्रह सौ। एक बार कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। अगर मैं ए फोर के लिए बात करूँ, ए फोर तक हो गया, ए थ्री की बात करूँ, ए थ्री ने बत्तीस परसेंट का डिस्काउंट दिया यानी अड़सठ परसेंट में बेचा, अड़सठ परसेंट बराबर आठ सौ सोलह यानी एक परसेंट बराबर कितना हो जाएगा आठ सौ सोलह बटे अड़सठ, अड़सठ का नाम अड़सठ, तेरह अड़सठ दूना एक सौ छत्तीस यानी अड़सठ परसेंट बराबर आठ सौ सोलह, एक परसेंट बराबर बारह यानी हंड्रेड परसेंट बारह सौ। ऐसे इसकी बात करें, इसने चार का खरीदा तीन का बेचा, तीन बराबर चार का खरीदा तीन का बेचा यानी कि तीन बराबर छः सौ, तो चार बराबर आठ सौ, इसके लिए अंकित मूल्य। ऐसे इसकी बात करें तो इसने सौ का खरीदा तो सत्तर का बेचा, सत्तर बराबर चार सौ बीस, एक बराबर छः यानी क्रय मूल्य छः सौ, अंकित मूल्य छः सौ। अब आपसे कहा गया कि टोटल अंकित मूल्य का सम छः आठ चौदह बारह छब्बीस पंद्रह इकतालीस पाँच छियालीस चार पाँच हज़ार हो गया, पाँच हज़ार एक छः हज़ार एक सात हज़ार, सबके अंकित मूल्यों का योग सात हज़ार। साइन थीटा दिया गया, कॉट थीटा पूछा गया, ये थीटा है, साइन थीटा नौ बटे इकतालीस यानी ये नौ है ये इकतालीस है, ये कितना हो जाएगा चालीस। कॉट थीटा पूछा गया, कॉट थीटा कितना होता है आधार बटे लंब, कितना हो जाएगा चालीस बटे नौ, चालीस बटे नौ। क्लियर हो गया। कहा गया कि एक हीरे के टुकड़े का जो मूल्य है वो उसके वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी कि अगर उसका वेट डब्ल्यू है तो उसकी जो कॉस्ट है वो डब्ल्यू स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, अगर बराबर लगाना चाहो तो कांस्टेंट टर्म आ जाएगा। कहा गया चौदह ग्राम की कीमत पच्चीस सौ साठ रुपये, कहा गया टुकड़ा पाँच अनुपात नौ के अनुपात में टूट गया तो इसके टूटने से कितने की हानि हुई। देखो अगर चौदह था तो इसका कॉस्ट कितना होना चाहिए, चौदह का स्क्वायर गुणे के, चौदह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ छियानवे के इसका मूल्य था। अब पाँच अनुपात नौ यानी एक पाँच ग्राम में टूटा एक नौ ग्राम में, तो पाँच ग्राम वाले का मूल्य पच्चीस के और नौ ग्राम वाले का मूल्य इक्यासी के, यानी अब टोटल मूल्य कितना हो गया एक सौ छः के। जो चीज़ पहले एक सौ छियानवे थी वो एक सौ छः हो गई, यानी कितने परसेंट का नुकसान हो, नब्बे का नुकसान। एक सौ छियानवे पे नब्बे का नुकसान यानी परसेंट में हो जाएगा नब्बे बटे एक सौ छियानवे और गुणे में लगा दो सौ, चार से काटोगे चौबीस, चार से काटोगे पच्चीस हो जाएगा, तीन से काटोगे आठ, तीन से काटोगे तीस, पच्चीस गुणे तीस साढ़े सात सौ बटे आठ, आठ से डिवाइड करोगे, अच्छा हमने सही किया है यार, ये नब्बे बटे एक सौ छियानवे, अच्छा ये हमने गलत कर दिया, यहाँ पे देखो अभी गलती हो जाती, ठीक है। चार से काटोगे तो यहाँ पे तो आ जाएगा पच्चीस और यहाँ पे आएगा चार चौको सोलह, चार नवाई छत्तीस, ठीक है। पच्चीस गुणे नब्बे यानी कि बाईस सौ पचास हो जाएगा और इसमें उनचास से डिवाइड करना है। उनचास से अगर डिवाइड करोगे, आपको पता है पचास से डिवाइड करते तो कितना आता, पचास से डिवाइड करते तो ये पैंतालीस हो जाता, लेकिन पैंतालीस से थोड़ा ज़्यादा यानी पैंतालीस पॉइंट नौ दो आपका आंसर हो जाएगा।
दो प्रश्न दिख रहे हैं, फटाफट बजा दो। कहा गया एक ट्रेन की लंबाई 330 मीटर बहत्तर की स्पीड से मूव कर रही है, इसको किसी प्लेटफॉर्म को जिसकी लंबाई 710 है उसको पार करने में कितना है, प्लेटफॉर्म को पार करने में टोटल दूरी 710 प्लस 330 यानी कि 1040, स्पीड दी गई बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे, मीटर पर सेकंड में बदल लो, पाँच बटे अट्ठारह से गुणा अट्ठारह चौको बहत्तर, चार पंचे बीस, बीस से एक कटेगा ये बावन, आपका आंसर आ जाएगा बावन सेकेंड। और उत्तर करो। क्या कहा गया कि दो अंकों की संख्या के अंकों को उलट दिया जाए तो संख्या में छत्तीस की कमी हो जाती है। हम मान लेते हैं संख्या एक्स वाई थी तो पलटने पे वाई एक्स आपको दिया गया, एक्स वाई की वैल्यू कितनी होती है टेन एक्स प्लस वाई, अभी कितनी होगी ten y minus x, ten y plus x. अंतर लिया गया, आपको पता है बड़ी वाली कौन सी संख्या है, अगर कमी होती है यानी कि एक्स वाई बड़ी है वाई एक्स है, तो ten x plus y minus ten y plus x कितना हो जाएगा nine x minus nine y, यानी कि डिफरेंस हो जाएगा nine into x minus y, जो कि दिया गया छत्तीस, यानी आप कहेंगे एक्स माइनस वाई बराबर चार, यानी संख्या के अंकों का योग अंतर चार होना चाहिए, यानी पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही। अब ऐसी कितनी संख्याएं दो अंकों की पॉसिबल है, आपने कहा पहली संख्या तो चालीस हो गई, दूसरी संख्या इक्यावन हो जाएगी, तीसरी संख्या बासठ हो जाएगी, यानी अंकों का डिफरेंस चार रखना है। फिर इसको तीन लोगे तो इसको सात लेना पड़ेगा, इसको चार लोगे तो इसको आठ लेना पड़ेगा, इसको पाँच लोगे तो ये पंचानवे। ठीक, आपसे कहा गया कि संख्या हमेशा एक भाज्य संख्या होगी या नहीं होगी। एक बात बताओ, संख्या सदैव एक भाज्य संख्या है या नहीं? हमारी कितनी संख्याएं पॉसिबल हैं ऐसी? हमने कहा चालीस हो सकती है, इक्यावन हो सकती है, बासठ हो सकती है, तिहत्तर हो सकती है, चौरासी हो सकती है, पंचानवे, इसके बाद कोई संख्या पॉसिबल नहीं। एक बात बताओ, संख्या हमेशा भाज्य संख्या है नहीं? आपने कहा संख्या का एक मान चौरासी हो सकता है, पहला स्टेटमेंट डिफरेंस चार बिल्कुल पॉसिबल है। संख्या का मान चौरासी हो सकता है, आपने कहा बिल्कुल पॉसिबल है। Number is always a composite number, यानी भाज्य संख्या होगी, बताओ पॉसिबल है नहीं? चालीस भाज्य संख्या है बिल्कुल है, इक्यावन इक्यावन भाज्य संख्या है नहीं बिल्कुल, बासठ है, तिहत्तर नहीं है, तिहत्तर नहीं है क्योंकि तिहत्तर कंपोजिट नंबर नहीं, यानी तीसरा स्टेटमेंट नहीं सही है, यानी कि पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही। इस प्रश्न का उत्तर शायद हिंदी में, जो हिंदी में भाषा लिखी गई थी उसमें कुछ गलती थी, तो इस प्रश्न को चैलेंज कर सकते हैं हिंदी वाले। कहा गया तीन साल पहले जो है रमन की जो सैलरी थी, तीन साल पहले रमन की जो सैलरी थी वो क्या कहा गया पैंतालीस हज़ार था। अब कहा गया उनके वेतन में पहले दूसरे तीसरे वर्ष में दस ए और बीस परसेंट की वृद्धि हुई और उसका अभी वेतन तिरासी हज़ार एक सौ साठ है, तो आपको वैल्यू बतानी है ए की। देखो कितनी थी पैंतालीस हज़ार, अभी कितनी हो गई तिरासी हज़ार एक सौ साठ, तिरासी हज़ार एक सौ साठ यानी कि कितना गुना हुई, आप कहेंगे तिरासी हज़ार एक सौ साठ बटे पैंतालीस हज़ार लगा दो, थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग में लगा रहा हूँ, ये जीरो ये जीरो कट गया, तीन से कट रहा है, आपने कहा बिल्कुल कट रहा है, तीन से काट, तीन से क्यों नौ से काट दो, नौ से काटोगे नौ नौ इक्यासी, नौ ये नौ सौ चौबीस हो जाएगा, नौ से काटोगे पाँच सौ हो जाएगा, पा फिर ये किससे कटेगा चार से कटेगा, ये एक सौ पच्चीस हो जाएगा, और चार से ये काटोगे तो कितना हो जाएगा आपका चार दूनी आठ, दो सौ इकतीस हो जाएगा। हमने कहा अगर संख्या x थी शुरू में, मतलब उसकी सैलरी x थी, तो पहले दस परसेंट बढ़ी यानी ग्यारह बटे दस हुई, फिर ए परसेंट बढ़ी, हमें नहीं मतलब ये सौ प्लस ए बटे सौ हो गई। बीस परसेंट बढ़ने का मतलब कि पाँच थी तो छः हो गई, ये बराबर दो सौ इकतीस बटे एक सौ पच्चीस है। ए की एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ए सॉरी कितना गुना बढ़ा ये कहा गया, तो एक्स यहाँ से हटा दो। अब आपको निकालना है ए की वैल्यू, खटाखट सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। देखो दो तिया छः, दो पंचे दस, पाँच पचे पच्चीस, पंचे एक सौ पच्चीस, ठीक है। ग्यारह से काटोगे ये इक्कीस हो जाएगा, तीन से कटेगा सात हो जाएगा, पा, पाँच से ये कटेगा बीस हो जाएगा, यानी सौ प्लस ए बराबर एक सौ चालीस, ए बराबर चालीस आपका आ जाएगा। एक क्यूबॉइड है, वॉल्यूम दिया गया, हाइट दिया गया, तो आपसे कहा गया area of base of cuboid. अगर लंबाई एल हो, चौड़ाई बी हो, तो इसका ऊंचाई एच मान के इसका आयतन निकाल सकते हैं। आपको ऊंचाई दी गई बीस, तो इसका आयतन कितना हो जाएगा एल गुणे बी गुणे बीस, जो कि अड़तालीस सौ है। बीस से ये कटा, ये दो सौ चालीस हो गया। आपसे आधार का एरिया पूछा गया था, आधार का एरिया कितना आ गया दो सौ चालीस, क्योंकि आधार की लंबाई और चौड़ाई एल और बी है, तो एरिया कितना हो जाएगा L B. A B C और पी क्यू आर दो ट्राइंगल हैं, ए बी बराबर पी क्यू छः है, बी सी बराबर क्यू आर है, ए सी बराबर, अगर किसी त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर हों, किन्हीं दो त्रिभुजों की तीनों भुजाएं बराबर हो जाएं, देखो ए बी, यहाँ पे पी क्यू है, यहाँ पे सी है, यहाँ पे आर है, तीनों भुजाएं बराबर बराबर हैं, यानी कि ये ये छः है, ये ये दस है, ये ये आठ है, ठीक है। तो कहा गया अगर ए बी सी कोण एक्स डिग्री का हो, ए बी सी जो कोण है वो एक्स डिग्री का हो, तो आपको पी आर क्यू की वैल्यू बतानी है, पी आर क्यू की वैल्यू बतानी है, पी आर क्यू यानी इस कोण की वैल्यू बतानी है। एक बात बताओ, अगर कोई ट्राइंगल की एक भुजा छः हो, एक भुजा आठ हो, एक भुजा दस हो, तो आपको पता है ये एंगल कितना हो जाएगा, छः का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर बराबर दस का स्क्वायर, यानी ये राइट एंगल ट्रायंगल। तो ये एक्स था, ये नाइन्टी है, तो ये नाइन्टी माइनस एक्स हो जाएगा, और दोनों ट्रायंगल हैं सिमिलर, तो अगर ये नाइन्टी माइनस एक्स है तो ये वाला भी नाइन्टी माइनस एक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा नाइन्टी माइनस एक्स। अगला प्रश्न देख लो, कहा गया कॉस्ट प्राइस किसी आर्टिकल के लिए अट्ठाईस सौ रुपये है, परसेंटेज जो प्रॉफिट मिलता है वो बीस परसेंट, एक्चुअल प्रॉफिट बताओ। देखो विक्रय मूल्य के प्रतिशत के रूप में लाभ बीस प्रतिशत है, कॉस्ट प्राइस अट्ठाईस सौ है, ठीक है। अगर पाँच एक्स विक्रय मूल्य है तो उसका बीस परसेंट प्रॉफिट है, यानी कि एक्स का प्रॉफिट है, यानी क्रय मूल्य इस हिसाब से कितना हो जाएगा, पाँच एक्स विक्रय सेलिंग प्राइस, एक्स का प्रॉफिट यानी कि कॉस्ट प्राइस हो जाएगा चार एक्स, और चार एक्स बराबर अट्ठाईस सौ, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा सात सौ। यही पूछा गया, क्लियर हो गया, एक्स बराबर सात सौ, क्लियर हो गया। देखो कहा गया ए बी सी एक राइट एंगल आइसोसेलेस ट्रायंगल है, यानी कि ये समबाहु भी है, सम समद्विबाहु भी है और ये राइट एंगल भी, यानी कि आपको ए बी सी कोई त्रिभुज दिया गया जिसका बी कोण नब्बे अंश दिया गया, ये भुजा बारह तो ये भुजा बारह हो जाएगी, ये बारह रूट दो हो जाएगा। आपको एक चीज़ बता दूं कि जो राइट एंगल ट्रायंगल होता है उसके लिए जो सरकम रेडियस होती है वो कर्ण की आधी यानी बारह रूट दो बट्टे दो यानी कि छः रूट दो हो जाएगी, और जो इन रेडियस होती है वो होती है perpendicular plus base minus height by two.
यानी कि पी प्लस बी, बारह प्लस बारह चौबीस माइनस बारह रूट दो बटे दो, यानी हो जाएगा बारह माइनस छः रूट दो, और इन्हीं दोनों का अनुपात निकालना था, यानी अंकित अंतःवृत्त की त्रिज्या बारह माइनस छः रूट दो, इसका अनुपात छः रूट दो से निकालना था, बारह माइनस छः रूट दो रेशियो छः रूट दो। तीन रूट दो से काट सकते हैं, तीन रूट दो से काटोगे तो ये कितना हो जाएगा दो रूट दो माइनस दो बराबर, या छः रूट दो से काट दो, छः रूट दो से काटोगे तो या छः से काट दो, छः से काटोगे ये हो जाएगा दो माइनस रूट दो रेशियो रूट दो, तो आपका अनुपात कौन सा हो जाएगा ये। तो ये दोनों फॉर्मूले याद रखना, आपका आंसर आराम से आ जाएगा। बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर है, नहीं क्लियर है? बिल्कुल क्लियर होगा आप सभी को। क्लियर हो गया? चलो बहुत सुंदर। कहा गया विनय और महेश 250 मीटर दूरी पे हैं एक दूसरे से। विनय और महेश कहाँ पे हैं? 250 मीटर दूरी पे हैं एक दूसरे, ठीक है। अब आपसे क्या कहा गया, they are moving towards each other with the speed of छत्तीस एंड चौवन। ढाई सौ मीटर दूरी पे हैं, ढाई सौ मीटर फटाक से लिख लो, ढाई सौ मीटर दूरी पे हैं, इनके बीच की दूरी ढाई सौ मीटर, एक छत्तीस से आ रहा है, एक चौवन से आ रहा है। ढाई सौ मीटर कवर करना है, एक दूसरे की तरफ आएंगे, रिलेटिव स्पीड नब्बे, नब्बे को मीटर पर सेकंड में बदलोगे पाँच बटे अट्ठारह से गुणा अट्ठारह पंचे नब्बे, यानी पच्चीस मीटर पर सेकंड से दौड़ रहे हैं, ढाई सौ कवर करना है, कितना सेकंड लगेगा, दस सेकंड। कहा गया कि सॉलिड स्फीयर है जिसका रेडियस दिया गया, कहा गया इसको आठ स्मॉल सॉलिड स्फीयर में मेल्ट किया गया, कहा गया sum of total surface area कितना होगा। देखो आपको मैंने क्या बताया है कि अगर रेडियस निकालनी हो तो मतलब अगर निकालनी हो कि कितने गोले हैं, तो आप कहते हैं कि बड़े गोले को पिघला के अगर छोटे गोले की रेडियस स्मॉल आर हो तो एन बराबर होता है आर बटे आर का होल क्यूब। एन बराबर यहाँ पे कितना दिया गया आठ, आठ बराबर आर बटे आर का होल क्यूब, यानी हम कह सकते हैं आर बटे आर बराबर दो, आर बटे स्मॉल आर बराबर दो। कैपिटल रेडियस कितनी दी गई बड़े वाले की त्रिज्या चौदह, यानी स्मॉल आर कितना हो जाएगा सात। आपको पता है आठ गोले हैं, एक गोले का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल four pi small r square होगा, तो आठ का कितना हो जाएगा एट गुणे फोर पाई आर स्क्वायर, यानी हो गया बत्तीस गुणे पाई आर स्क्वायर बाईस बटे सात गुणे सात गुणे सात, सात सात कट गया, एक सौ चौवन में बत्तीस का गुणा करना है, बत्तीस चौको एक सौ अट्ठाईस हासिल आएगी बारह, बत्तीस पंचे एक सौ साठ, बारह एक सौ बहत्तर हासिल आएगी सत्रह, बत्तीस इक्यानवे बत्तीस और सत्रह उनचास सौ अट्ठाईस आपका आंसर आ जाएगा। एक राइट प्रिज्म है, इसका बेस इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसकी साइड दस सेंटीमीटर, हाइट दिया गया तो आपसे टोटल सरफेस एरिया पूछा गया। देखो प्रिज्म क्या होता है, प्रिज्म का टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, अगर आपसे पूछा जाए फॉर्मूला बताओ, total surface area of prism क्या होता है बताना है। आपको पता है प्रिज्म क्या होता है, शेप पता है? अगर आपने स्टार बैच करा होता तो आपको पता होता कि टोटल सरफेस एरिया बराबर होता है two into area of base, two into area of base plus two into area of base plus perimeter of base into height. आपको पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल है, भुजा दस सेंटीमीटर, तो एरिया कितना हो जाएगा two into root three by four into दस का स्क्वायर यानी कि सौ।
प्लस अगर समबाहु त्रिभुज है तो उसका पेरीमीटर कितना हो जाएगा तीस और गुणे हाइट दस रूट तीन यानी तीन सौ रूट तीन, चार से काटोगे पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस दूना पचास रूट तीन और प्लस तीन सौ रूट तीन, साढ़े तीन सौ रूट तीन आपका आंसर आ जाएगा, साढ़े तीन सौ रूट तीन आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया, साढ़े तीन सौ रूट तीन आपका आंसर हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला याद रखना, two into area of base plus perimeter of base into height, इसका टोटल सरफेस। प्रश्न देखो, कहा गया निम्नलिखित बार ग्राफ 2012 से 17 तक कंपनी द्वारा कच्चे माल की खरीद में निवेश की गई राशि और कंपनी द्वारा बेचे गए तैयार माल के मूल्य को दिखाता है। यानी कि आपको जो अमाउंट इन्वेस्ट किया गया, इन्वेस्टमेंट ब्लू है, और जो केसरिया कलर का है वो है कितना मिलता है। आपसे कहा गया 2012 से 17 के दौरान कच्चे माल की खरीद में निवेश की गई औसत राशि, 2012 से 17 के समान अवधि के दौरान तैयार माल की बिक्री के औसत मूल्य के बीच का अंतर, यानी 12 से लेकर 17 तक आपको पहले आपको निकालना है कच्चे माल, तो 140, 250, 350, 325, 525 और 450 जोड़ना है। देखो 450 पहले सबका वो जोड़ लो, 40 50 90, 90 50 140, 140 और 25, 165 और 25, 165 और 25, 190 और 50, 240, 240 इधर हो गया, और 4 5 9 3 12 3 15 2 17 1 18, 1800 और जोड़ दो, यानी 2040 ये हो जाएगा। कितना हो जाएगा 2040। अगर मैं इधर निकालूं तो 220, 320, 520, 520, 400, 920, 995, 4 1395, 6 1995, 1995 और 25, 1995 और 25 कितना हो जाएगा 2020, और 2020 में 500 और जुड़ जाएगा, यानी कि 2520। इनके एवरेज के बीच का डिफरेंस, तो एवरेज के बीच का डिफरेंस निकालना हो तो आप क्या करो, डिफरेंस, डिफरेंस निकाल लो इनका और उसका एवरेज निकालो, मतलब <laughs> एवरेज के बीच का डिफरेंस मतलब डिफरेंस निकालो, डिफरेंस निकालोगे तो कितना आएगा 480, 480 को कितने से डिवाइड करना है 3 3 6 से, तो कितना आ जाएगा 80 लाख। अगला प्रश्न देखो, कहा गया ए कोई कार्य 11 दिन में कर सकता है, बी 22 दिन में, सी 33 दिन में। एलसीएम ले लो, छाछठ हो जाएगा। टोटल वर्क छाछठ यानी एक दिन ग्यारह दिन में छाछठ यानी एक दिन में छः, बी बाईस दिन में छाछठ एक दिन में तीन, और सी छाछठ दिन तैंतीस दिन में छाछठ यानी एक दिन में दो। अब आपसे कहा गया कि निम्नलिखित तरीके से काम करते हैं तो काम कितने दिन में पूरा होता है। कहा गया पहले दिन ए और बी जाते हैं, दूसरे दिन बी और सी जाते हैं, तीसरे दिन सी और ए जाते हैं, फिर चौथे दिन ए एंड बी। यानी पहले दिन कितना यूनिट काम हुआ होगा छः प्लस तीन नौ, दूसरे दिन बी और सी जाते हैं यानी कि पाँच, तीसरे दिन कौन जाता है, तीसरे दिन जाते हैं आपके सी और ए यानी कि तीसरे दिन आठ यूनिट। यानी तीन दिनों में अगर मैं बात करूं तो टोटल काम कितना हो गया नौ पाँच चौदह आठ बाईस। तीन दिन में आपने टोटल काम माना था छाछठ, तीन दिन में हो गया बाईस का। आपने कहा कि थ्री डेज में बाईस काम होता है, हमें करना कितना है छाछठ यानी इसका तीन गुना, तो दिन भी कितने लेंगे इसका तीन गुना यानी तीन का तीन गुना यानी नौ दिन की आवश्यकता होगी।
क्या कहा गया, sum of curved surface area and total surface area of solid. देखो कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है, two pi R H. Total surface area कितना होता है, two pi R into H plus R. इसका जो योग है वो बीस हज़ार बीस अड़सठ है। बेस रेडियस सात दी गई, वॉल्यूम निकाल। यहाँ पे अगर टू पाई आर कॉमन ले लो तो ये बचेगा टू एच प्लस आर, ये बराबर दिया गया बीस अड़सठ। देखो अगर आर बराबर सात हो तो टू पाई आर यानी कि ये कितना हो जाएगा, दो गुणे बाईस बटे सात गुणे सात यानी कि दो गुणे बाईस, ग्यारह से काटोगे ग्यारह दो नौ बाईस, ग्यारह से ग्यारह एक का नौ ग्यारह, नौ छियानवे, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, चार से काटोगे सैंतालीस, यानी टू एच प्लस आर बराबर सैंतालीस, आर बराबर सात यानी टू एच बराबर चालीस यानी एच बराबर बीस। अब वॉल्यूम निकालना था, वॉल्यूम कितना होता है पाई आर स्क्वायर एच यानी बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर सात गुणे सात गुणे एच कितना है बीस, बाईस सत्ते एक सौ चौवन और गुणे बीस तीन हज़ार अस्सी आपका आंसर हो जाएगा। इससे कठिन दुनिया में कोई प्रश्न नहीं है। कहा गया एक बस एक सौ बासठ किलोमीटर कवर करती है पंद्रह मीटर पर सेकंड की स्पीड से, तो आपको बताना है कितना टाइम। पंद्रह मीटर पर सेकंड को अगर किलोमीटर प्रति घंटे में बदलना है तो अट्ठारह बटे पाँच से गुणा कर दो, तो ये चौवन किलोमीटर प्रति घंटे इसकी स्पीड आ जाएगी। चौवन से एक सौ बासठ यानी कि तीन घंटे लगेंगे, एक सौ बासठ बटे चौवन तीन होता है। One upon tan x plus tan x, one upon tan x, one upon tan x क्या होता है कॉट एक्स, जिसको हम लिख सकते हैं कॉस एक्स बटे साइन एक्स और प्लस साइन एक्स बटे कॉस एक्स। हर बराबर कर लो, cos x into cos x, cos square x plus sine square x, one upon sine x into cos x, one upon sine x cosec x, one upon cos x sec x, यानी cosec x into sec x answer. अगला प्रश्न देखो, ए बी सी डी क्या है, क्वाड्रिलेटरल है। कहा गया length of diagonal A C चौबीस है। देखो मैं एक क्वाड्रिलेटरल ड्रा कर ले रहा हूँ, A B C D, A C आपको दे दिया गया चौबीस। कहा गया बी से इस पर परपेंडिकुलर ड्रा किया गया, उसकी लंबाई मान लो एक्स है, इसकी लंबाई वाई है, तो आपको ये परपेंडिकुलर है दोनों, तो एक्स प्लस वाई आपको दिया गया, तो आपको बताना है एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल। देखो हमेशा मैंने बताया, ये अगर स्टार बैच आपने किया होगा क्वाड्रिलेटरल, कि अगर आपको एक डायगोनल दे दिया जाए, उस सॉरी एक डायगोनल एक विकर्ण दे दिया जाए, उस पर दोनों मतलब दो शीर्ष से डाले गए लंब दे दिया जाए, तो इसका एरिया होता है कितना होता है, half into length of diagonal into इसके जो परपेंडिकुलर ड्रा किया गया एक्स और वाई लेंथ के, उनकी लंबाइयों का योग, ये होता है एरिया। आपने कहा हाफ इंटू डायगोनल की लंबाई कितनी दी गई भाई साहब, चौबीस, एसी की लंबाई चौबीस, और गुणे ये कितना दिया गया है दस, तो चौबीस गुणे दस दो सौ चालीस का आधा कितना हो जाएगा एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर आपका एरिया। तो ये फॉर्मूला याद रखना कि अगर कोई डायगोनल दिया गया उस पर दो विपरीत शीर्षों से डाले गए लंबों के नाप दिए गए तो आपका एरिया क्या होता है। P Q R equilateral triangle है, ठीक है, ए सेंट्रॉयड है, पी क्यू आर क्या है इक्विलेटरल ट्राइंगल।
ए सेंट्रॉयड है, यानी सेंट्रॉयड मतलब यहाँ पे ए है। आपको पता है अगर ए सेंट्रॉयड है, पी एम मीडियन है, तो ये दो अनुपात एक के अनुपात में डिवाइड करेगा। आपको पता है अगर राइट एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो उसकी मीडियन की लंबाई होती है ए रूट तीन बटे दो, यानी पी एम की लंबाई हो जाएगी बारह रूट तीन बटे दो, यानी छः रूट तीन। और जो सेंट्रॉयड है यानी केंद्रक है वो इसको दो अनुपात एक के अनुपात में डिवाइड करेगा, यानी कि पी ए की लंबाई हो जाएगी दो हिस्सा आउट ऑफ तीन हिस्सा, यानी तीन बराबर छः रूट तीन, यानी पूरा दो और एक, तीन बराबर छः रूट तीन, यानी एक बराबर दो रूट तीन, तो दो यानी पी ए की लंबाई पूछेगी, यानी दो रेशियो बराबर चार रूट तीन हो जाएगा। देखो ए दिया गया, बी दिया गया, ए गुणे बी की value zero point zero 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 four का वर्गमूल कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो टू हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। गुणे इसका क्यूब रूट कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो टू। देखो जीरो पॉइंट जीरो टू का जीरो पॉइंट टू मतलब जीरो टू में तीन बार गुणा करोगे तो इतना है। बट सोलह हज़ार में सोलह का तो फोर्थ रूट निकल जाएगा, दो हो जाएगा, बाकी बचेगा हज़ार, यानी कि फोर्थ रूट ऑफ हज़ार यहाँ बचेगा। ऐसे अगर मैं बात करूँ तो एक सौ पच्चीस का क्यूब रूट पाँच हो जाएगा, बचेगा क्यूब रूट के अंदर हज़ार। ऐसे यहाँ पे बात करूँ तो क्यूब रूट फोर्थ रूट इक्यासी का तो निकल जाएगा, तीन हो जाएगा, बचेगा कितना, फोर्थ रूट ऑफ दस। इसको गुणा करना है बीस, जीरो पॉइंट सेवन टू नाइन, ये जीरो पॉइंट नाइन इसका क्यूब रूट हो जाएगा। जीरो पॉइंट जीरो वन सिक्स का जो अगर हम वो निकालेंगे फोर्थ रूट तो जीरो पॉइंट टू हो जाएगा और बटे जीरो पॉइंट फोर लिखा हुआ है। इसी को सॉल्व करना है। देखो अगर हम पॉइंट की टो, टो, टोटल टोटल बात करें तो आप कहेंगे ये कितना हो रहा है भैया, देखो दो दो चार पाँच और छः, यहाँ पे लिख लो दस के पावर माइनस छः और गुणे लगा दो, दो दूनी चार से चार काट दो, अच्छा नहीं ठीक, और यहाँ पे दस के पावर माइनस एक लगा के यहाँ पे दशमलव हटा दो, चार से चार कट गया, नौ दूनी अट्ठारह ऊपर बच रहा है, तीन से इसको काट दो ये तीन बचेगा, दो से इसको काट दो दो बचेगा, बचा कितना तीन बटे पाँच यानी कि जीरो पॉइंट सिक्स बचा। यहाँ दस के पावर माइनस छः, यहाँ दस के पावर माइनस एक, यानी ये हो जाएगा दस के पावर माइनस पाँच। नीचे अगर देखें आप थोड़ा, ये लिखा है दस के पावर तीन बटे चार, ये लिखा है क्यूब रूट ये पाँच, ठीक है, ये पचास हो जाए, यानी ये दस लिखा हुआ है, और गुणे ये फोर्थ रूट ऑफ टेन यानी कि टेन के पावर वन बाई फोर लिखा हुआ है। देखो टेन पावर तीन बटे चार गुणे ten power one by four यानी ये हो जाएगा टेन, टेन इंटू टेन कितना हो जाएगा, टेन इंटू टेन हंड्रेड हो जाएगा, यानी ऊपर लिखा है जीरो पॉइंट सिक्स गुणे दस के पावर माइनस पाँच और इसको दस के पावर दो से डिवाइड करना है, दस के पावर दो से डिवाइड करोगे तो यहाँ दस के पावर माइनस सात आ जाएगा। ये लिखा है zero point six into ten power minus seven यानी ये हो जाएगा सिक्स गुणे टेन पावर माइनस एट। तो इसका कोई आंसर सही नहीं था, इस वजह से ये गलत है। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा six into ten power minus eight. आपको बताना है कौन सी भिन्न छोटी है। अब देखो पाँच बटे ग्यारह लिखा हुआ है, पाँच बटे ग्यारह डिवाइड करो पॉइंट ये पचास हो जाएगा, ग्यारह चौको चौवालीस, छः साठ, ग्यारह पच्चीस पचपन, ठीक है, फिर पाँच पचास ग्यारह यानी कि जीरो पॉइंट फोर फाइव पे बारह आ जाएगा। अगर यहाँ पे डिवाइड करोगे तो जीरो पॉइंट सिक्स से थोड़ा कम यानी कि जीरो पॉइंट सिक्स के करीब लगभग हो जाएगा। अगर यहाँ पे डिवाइड करोगे तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह छक्के अठहत्तर और ये दो बीस, जीरो पॉइंट सिक्स वन के करीब हो जाएगा। अगर यहाँ पे डिवाइड करोगे तो सत्रह पचे पचासी, जीरो पॉइंट ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सत्रह पचे पचासी और ये पाँच पचास सत्रह तिया इक्यावन, जीरो पॉइंट फाइव थ्री के करीब हो जाएगा। अब सबसे छोटा वैल्यू कौन दे रहा है, पहला वाला, तो सबसे छोटी भिन्न भी यही हो जाएगी। देखो कहा गया दो सर्कल हैं जिनकी लंबाइयाँ छत्तीस सेंटीमीटर हैं, जिसकी रेडियस जो है two circle each of radius छत्तीस सेंटीमीटर, वो एक दूसरे को काटते हैं इस प्रकार से कि एक सर्कल दूसरे सर्कल के सेंटर से होके गुजरता है। इस तरह से आपका कुछ फिगर बन जाएगा, ठीक है। कहा गया वृत्तों के उभय जीवा की लंबाई कितनी है, उभय जीवा की लंबाई आपको बतानी है, उभय जीवा की लंबाई आपको बतानी है। देखो समझो बात को, अगर मैं बात करूं इसकी रेडियस, ठीक है, छत्तीस सेंटीमीटर दी गई है, छत्तीस सेंटीमीटर दी गई। अच्छा एक बात बताओ भैया कि अगर ओ वन इसका सेंटर है, ओ टू इसका सेंटर है, तो ओ वन ओ टू, अब देखो ये सेंटर से परिधि तक की दूरी रेडियस हो जाएगी, यानी पूरी छत्तीस, इसकी ये इसकी कॉमन कॉर्ड। अगर पूरा छत्तीस है तो ये कितना हो जाएगा अट्ठारह, और अगर ये अट्ठारह है तो ये आपको पता है परपेंडिकुलर भी होगा कॉमन। अगर दो वृत्त एक दूसरे के केंद्र से होकर गुजरते हैं तो उनकी जो त्रिज्या होती है उसको कॉमन कॉर्ड जो होगी वो परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करेगी। पूरा छत्तीस या अट्ठारह, ये पर राइट एंगल ट्रायंगल है, ये अट्ठारह या छत्तीस है, यानी अट्ठारह इक्कम अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस। अगर एक भुजा एक हो और कर्ण दो हो तो दूसरी भुजा भी कितनी हो जाती है, दूसरी भुजा रूट तीन हो जाती है, यानी कि एक रेशियो बराबर अट्ठारह तो रूट तीन रेशियो बराबर अट्ठारह रूट तीन, यानी इतना हिस्सा अट्ठारह रूट तीन हो गया। पूरी जीवा की लंबाई पूछी गई थी तो उभय जीवा की लंबाई इसका दो गुना यानी अट्ठारह रूट तीन का दो गुना छत्तीस रूट तीन। यह आंसर गलत दिया गया था, इसका भी आंसर सही नहीं दिया गया था। अगला प्रश्न बजा दो धड़ाधड़। क्या कहा गया, कहा गया कि ratio of monthly income of A and B, A और बी के मंथली इनकम का रेशियो चार अनुपात पाँच है, सेविंग का रेशियो चौदह अनुपात उन्नीस, ए बी चार अनुपात पाँच के अनुपात में कमाते हैं और चौदह अनुपात उन्नीस के अनुपात में बचाते हैं। कहा गया अगर मंथली एक्सपेंडिचर इकहत्तर हज़ार दो सौ हो तो आपको बताना है उनके मंथली इनकम के बीच का डिफरेंस बताना है। देखो ये चार एक्स है, ये पाँच एक्स है, ये मान लो चौदह वाई बचाते हैं, उन्नीस वाई, आपको दिया गया चार एक्स माइनस चौदह वाई, ये आपका खर्चा हो जाएगा, ये भी इकहत्तर हज़ार दो सौ है, और पाँच एक्स माइनस उन्नीस वाई ये भी इकहत्तर हज़ार दो सौ के बराबर है, यानी चार एक्स माइनस चौदह वाई बराबर पाँच एक्स माइनस उन्नीस वाई, यानी हम कह सकते हैं एक्स बराबर पाँच वाई, एक्स बराबर पाँच वाई, तो इसकी कमाई हो गई बीस वाई, इसकी कमाई हो गई पच्चीस वाई, बस आपका आ गया। आपने कहा डिफरेंस, देखो छः वाई इनका बच रहा है, छः वाई, छः वाई बराबर इतना, यानी वाई बराबर कितना हो जाएगा छः एक कम छः एक दस हज़ार दो सौ, वाई बराबर दस हज़ार दो सौ, तो आपसे डिफरेंस पूछा गया था, तो बीस वाई माइनस पच्चीस वाई यानी पाँच वाई। अच्छा एक मिनट <laughs> एक मिनट, ये आपका हो गया अम, कितना हो गया छः वाई बराबर, ये इकहत्तर हज़ार दो सौ है या इकहत्तर बारह सौ है, ये बारह सौ कर लेना, यानी कि छः वाई बराबर बारह सौ, यानी वाई बराबर दो सौ, वाई बराबर दो सौ हो जाएगा, छः वाई बराबर बारह सौ यानी कि वाई बराबर दो सौ, वाई बराबर दो सौ, तो इनके बीच का डिफरेंस यानी इनकम के बीच का डिफरेंस, तो बीस वाई और पाँच वाई का डिफरेंस कितना हो जाएगा, बीस वाई पच्चीस वाई का डिफरेंस पाँच वाई, यानी वाई बराबर दो सौ, तो ये हो जाएगा आपका हज़ार।
देखो आपको मैंने बताया था, अगर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपने पढ़ी होगी तो मैंने आपको बताया था कि x बराबर जीरो होता है y axis का इक्वेशन, y बराबर जीरो होता है x axis का इक्वेशन। अगर x बराबर a कह दिया जाए तो ये y axis के पैरेलल उस रेखा का समीकरण होता है, y axis के पैरेलल उस रेखा का समीकरण होता है जो y axis से a दूरी पे होती है। यानी x बराबर a अगर दिया गया तो ये a इतनी दूरी a होगी, यानी कि ये ये रेखा हो जाएगी। अगर y बराबर a दे दिया जाए तो ये y बराबर a x axis के पैरेलल उस रेखा का समीकरण होता है जो x axis से a दूरी पे, यानी ये y बराबर ये है, ये x बराबर है। कहा गया कि what will be simple interest बारह हज़ार रुपये पे पंद्रह प्रतिशत की दर से तीन साल का, यानी पैंतालीस परसेंट ब्याज मिलेगा। बारह हज़ार का दस परसेंट कितना होता है बारह सौ, दस परसेंट बारह सौ, चालीस परसेंट अड़तालीस सौ और पाँच परसेंट और छः सौ और जोड़ दो चौवन सौ रुपये आंसर। इस प्रश्न को ध्यान से समझो, ये अच्छा प्रश्न है। कहा गया दो लाइन चार्ट दिए गए हैं। लाइन चार्ट एक जो है वो मेल्स और फीमेल्स का रेशियो दिखाता है, ये मेल और फीमेल का रेशियो दिखाता है अलग अलग सालों में कंपनी ए और बी के लिए। दूसरा जो है वो नंबर ऑफ मेल दिखाता है, total number of male A और बी में इस साल कितने हैं और टोटल नंबर ऑफ फीमेल कितने हैं उस साल में, ये दिखाता है। समझ रहे हैं? अब देखो आपको दिया गया, आपको निकालना क्या है। आपसे कहा गया what is the ratio of number of males of company B in Y one, यानी बी का वाई वन ईयर में मेल्स की जो अनुपात है, मेल्स की जो संख्या है उसका अनुपात निकालना है टोटल नंबर ऑफ फीमेल्स है किसकी, कंपनी ए के लिए वाई थ्री और वाई फाइव में, यानी ए के लिए वाई थ्री और वाई फाइव ईयर में फीमेल्स की जो संख्या है उससे अनुपात निकालना। अब इस प्रश्न को इतना देखो और फिर उत्तर करने की कोशिश करो। मैं बात कर रहा हूँ ईयर वाई वन के लिए, ईयर वाई वन के लिए बात कर रहा हूँ। कंपनी ए यहाँ लिख रहा हूँ, कंपनी बी लिख रहा हूँ, यहाँ पे मेल लिख रहा हूँ, यहाँ पे फीमेल लिख रहा हूँ। मेल और फीमेल का आपको अनुपात दिया गया, ठीक है, मेल और फीमेल का आपको अनुपात दिया गया, ध्यान से देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा। मेल और फीमेल का अनुपात दिया गया। <clears throat> अगर मैं कंपनी ए के लिए बात करूँ तो एक पॉइंट एक है, यानी कि दस फीमेल है, दस एक्स फीमेल है तो ग्यारह एक्स मेल है। अगर कंपनी बी के लिए बात करूँ तो अगर दस वाई फीमेल है तो नौ वाई मेल है। टोटल मेल वाई वन में जो दिए गए हैं, देखो वाई वन में टोटल मेल जो दिए गए हैं, टोटल मेल जो दिए गए हैं वो इक्कीस हज़ार सौ है, यानी कि ये बराबर दिया गया इक्कीस हज़ार सौ। और टोटल फीमेल जो दिए गए हैं यहाँ पे देख सकते हो बीस हज़ार छः सौ। आपको कैलकुलेट क्या करना है, आपको कैलकुलेट करना है वाई वन ईयर के लिए बी में मेल्स की संख्या, यानी नाइन वाई कैलकुलेट करना है। नाइन वाई कैलकुलेट करना है, यानी कि यहाँ पे दस से काट दो, यहाँ पे किससे गुणा कर दो, ग्यारह से, तो ये ग्यारह एक्स प्लस ग्यारह वाई बराबर हो जाएगा जीरो, ग्यारह छक्के छाछठ, ग्यारह दूना बाईस। अब यहाँ से आपको वाई निकाल लेंगे तो टू वाई बराबर आ जाएगा कितना, ये साठ हो गया, ये पंद्रह सौ साठ, टू वाई बराबर पंद्रह सौ साठ, यानी वाई बराबर कितना हो गया दो सत्ते और दो सत्ते चौदह और दो अट्ठे सोलह, वाई बराबर सात सौ अस्सी, यानी वाई कंपनी बी के लिए मेल्स की संख्या वाई वन में कितनी हो जाएगी सात सौ अस्सी गुणे नौ, ये कहीं पे लिख लेना, सात सौ अस्सी गुणे नौ हो जाएगी, कितनी हो जाएगी सात सौ अस्सी गुणे नौ हो जाएगी। अब आते हैं, ये लिख लो कहीं पे। अब आते हैं ईयर वाई थ्री के लिए।
वाई थ्री के लिए कंपनी ए और बी में कैलकुलेट करते हैं मेल और फीमेल की बात, ए और बी में फीमेल की बात करते हैं। देखो अगर मैं बात करूं वाई थ्री के लिए, अगर ए कंपनी में जीरो पॉइंट आठ मेल और फीमेल का रेशियो है, यानी कि अगर हम माने कि फीमेल्स की संख्या दस एक्स है तो मेल्स की संख्या आठ एक्स कंपनी ए के लिए। बी के लिए अगर हम बात करें तो अगर ये सौ माने तो ये एक सौ पैंतीस है, यानी कि बीस वाई अगर फीमेल है तो सत्ताईस वाई मेल है। और टोटल मेल और फीमेल अगर मैं बात करूँ वाई थ्री के लिए तो यहाँ पे टोटल मेल कितने हैं, देखो टोटल मेल अट्ठारह हज़ार पच्चीस और टोटल फीमेल कितने भैया सोलह हज़ार। आपको निकालना है कंपनी ए के लिए फीमेल्स की संख्या, फीमेल्स की संख्या यानी एक्स के लिए सॉल्व करना है, एक्स के लिए आपको सॉल्व करना है। दस से काट दो, ये कटा ये कटा, ये सोलह सौ हो गया <clears throat> यानी कि टेन एक्स प्लस इतना, मतलब एक्स प्लस इतना बराबर इतना। अब दो को सत्ताईस बनाना है, या साढ़े साढ़े तेरह से गुणा कर दो तो ये साढ़े तेरह एक्स प्लस सत्ताईस वाई बराबर साढ़े तेरह से गुणा, मतलब कि आप कह सकते हैं आठ सौ में सत्ताईस से गुणा, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व जीरो, ठीक है। और सात आठ सत्ते छप्पन, आठ दूनी सोलह और पाँच इक्कीस, यानी इक्कीस हज़ार छः सौ। अब इन दोनों को घटाएंगे तो साढ़े पाँच एक्स बराबर आपका आ जाएगा, ये घटेगा तो ये आ जाएगा पाँच सौ पचहत्तर, पाँच सौ पचहत्तर, और ये कितना बचेगा दो, पच्चीस सौ पचहत्तर, यानी कि यहाँ से पचपन एक्स बराबर इतना, पचपन ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह से ग्यारह दूना बाईस, ये इतना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा ग्यारह दूना बाईस, एक मिनट मैं देख ले रहा हूँ, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह दूना बाईस, और ये कितना हो गया? ग्यारह पचे पचपन, पच्चीस सात सौ पचास, एक मिनट देख ले रहे हैं, घटा रहे हैं, पहले एक बार घटा दे रहे हैं। <clears throat> ये आपका हो गया, आ, ये आठ सौ गुणे सत्ताईस करो पहले, आठ सौ गुणे सत्ताईस कितना हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा सही है इक्कीस हज़ार छः सौ, और इक्कीस हज़ार छः सौ में से अट्ठारह हज़ार पच्चीस घटाओगे तो ये आपका आ जाएगा पैंतीस सौ, पैंतीस सौ पचहत्तर, यानी ये पाँच पॉइंट पाँच एक्स बराबर पैंतीस सौ पचहत्तर हो गया, यानी ये कटा ये कटा, ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह तिया तैंतीस, ये बत्तीस सौ पचास, यानी x बराबर हो जाएगा छः सौ पचास, एक्स बराबर छः सौ पचास। तो आपको निकालना क्या था, कंपनी ए के लिए फीमेल्स की संख्या वाई थ्री में, यानी कि ये पैंसठ सौ हो जाएगा, दस एक्स यानी पैंसठ सौ, ये भी नोट कर लेना कहीं पे, पैंसठ सौ हो गया, यानी कि कंपनी ए के लिए वाई थ्री में फीमेल्स की संख्या थी पैंसठ। अब आते हैं वाई फाइव में, वाई फाइव की बात करें अगर तो आप बात करिए कंपनी ए की, बी की, मेल की और फीमेल की। वाई फाइव में देखो, वाई फाइव में जो मेल और फीमेल का अनुपात है कंपनी ए के लिए वन पॉइंट चार है, यानी कि दस एक्स अगर मेल है तो चौदह, दस एक्स फीमेल है तो चौदह एक्स मेल है। और अगर इसके लिए बात करूँ तो सौ एक्स अगर सौ वाई फीमेल मानूँ तो पचासी वाई मेल हो जाएंगे, यानी कि बीस वाई अगर फीमेल मानूँ तो सत्रह वाई मेल। अब सम देख लो मेल और फीमेल का, मेल का सम देखो यहाँ पे, मेल का सम है तेरह हज़ार पाँच सौ पचास, तेरह हज़ार पाँच सौ पचास, और फीमेल का सम जो है वो है ग्यारह हज़ार आठ सौ।
आपको निकालना है कंपनी ए के लिए फीमेल्स की संख्या, यानी कि दस एक्स निकालना है, यानी एक्स के लिए कैलकुलेट करना है, तो वाई गायब करना है, यानी आपको दिया गया एक्स प्लस टू वाई बराबर ग्यारह सौ अस्सी, तो आपको वाई गायब करना है तो साढ़े आठ से गुणा कर दो, यानी साढ़े आठ एक्स हो गया, और प्लस सत्रह वाई बराबर साढ़े आठ से गुणा करने का मतलब सत्रह का कितने से गुणा कर दोगे, सत्रह को पाँच सौ नब्बे में गुणा कर दोगे, तो ये कितना हो जाएगा सत्रह जीरो जीरो, सत्रह नौया एक सौ तिरपन होता है, ठीक है, हासिल आएगी पंद्रह, सत्रह पचे पचासी और पंद्रह सौ, इतना हो गया। अब आप इन दोनों को घटा लो, इन दोनों को क्या करना है, घटा लो, तो चौदह में से साढ़े आठ घटेगा कितना आएगा, साढ़े पाँच, साढ़े पाँच एक्स बराबर कितना हो जाएगा, घटेगा तो ये कितना आ जाएगा, पैंतीस सौ बीस आ जाएगा, ठीक है। ये कटा ये कटा, ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह तिया ये बत्तीस सौ, पाँच एक्स बराबर बत्तीस सौ, यानी एक्स बराबर कितना हो गया छः सौ चालीस, एक्स बराबर छः सौ चालीस, तो फीमेल्स की संख्या ए के लिए वाई फाइव में कितनी हो जाएगी, दस एक्स, यानी चौंसठ सौ। अब आपके पास दोनों फीमेल्स की संख्या आ गई, मेल की संख्या ऑलरेडी आई थी। अब आपको रेशियो क्या निकालना है, मेल का किसके लिए, वाई वन के लिए, वाई वन में मेल कौन सी कंपनी, एक बी कंपनी का, बटे वाई थ्री और वाई फाइव में फीमेल किस कंपनी के लिए, ए के लिए। आपने दोनों निकाल लिया है, इसमें कितना आया था सात सौ अस्सी गुणे नौ, इधर ये कितना आया पैंसठ सौ, ये कितना आया दूसरा वाला, दूसरा वाला कितना है चौंसठ सौ, एक जीरो दो जीरो एक जीरो, ठीक है, तीन से काट दो, नहीं तीन से अभी ना काटो, तो ये लिखा है अठहत्तर गुणे नौ बटे में ये छः सौ पचास, ये बारह सौ नब्बे हो जाएगा, नौ से काटा नौ दो ग्यारह एक बारह, तीन से काट दो, तीन से कटा ये कितना हो गया चार सौ तीस हो गया, दो से काट दो दो सौ पंद्रह, दो से काट दोगे उनतालीस हो जाएगा, उनतालीस तिया एक सौ सत्रह बटे दो सौ पंद्रह, ये आपका रेशियो हो जाएगा जो रिक्वायर्ड रेशियो था। अगला प्रश्न देखो, x plus one by x का स्क्वायर दिया गया, x power six plus one upon x power six की वैल्यू पूछी गई। देखो अगर मैं यहाँ से सॉल्व करूँ तो ये x square plus one upon x square plus two बराबर तीन, यानी x square plus one upon x square कितना हो जाएगा वन। अब अगर एक्स स्क्वायर को ए एज्यूम करें तो ये लिखा है a plus one by a बराबर ए, आपको निकालना है a cube plus one upon a cube. अगर a plus one by a m होता है तो a cube plus one upon a cube होता है m cube minus three m, m बराबर एक, एक माइनस तीन माइनस दो आपका उत्तर हो जाएगा, माइनस दो उत्तर हो जाएगा। प्रश्न देखो, उत्तर करो, क्या कहा गया, कहा गया ए बी सी एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं दस चौदह और बीस लगा के। कहा गया <clears throat> कि तीन महीने बाद सी ने व्यापार छोड़ दिया, सी के छोड़ने के सात महीने बाद सी ने भी छोड़ दिया, बी भी छोड़ देता है। बी और सी ने अपनी अपनी इन्वेस्टमेंट उनके साथ ले ली। साल के अंत में कहा गया सी जो है वो क्या काम करता है, ग्यारह सौ पचपन रुपये पाता है। तो कहा गया what is the total share of profit of A and B. देखो कहा गया ए बी सी ने कितना कितना लगाया, ए बी और सी की बात करें तो इसने दस लगाया, इसने चौदह लगाया और इसने बीस लगाया। कहा गया कि तीन महीने बाद सी भाई साहब क्विट कर देते हैं।
ठीक। फिर सी के सात महीने बाद कारोबार छोड़ने के बाद बी ने भी छोड़ दिया, यानी कि तीन महीने पहले हो चुके थे, सात महीने और, यानी दस महीने तक बी ने लगा रखा, उसके बाद बी ने छोड़ दिया। अब बी ने अपना धन वापस ले लिया, सी ने अपना धन वापस ले लिया, और अब ए जो है वो साल भर के लिए लगाता है, यानी सी ने तीन महीने लगाया, बी ने दस महीने लगाया और ए ने बारह महीने लगाया। आपसे कहा गया कि सी का हिस्सा ग्यारह सौ पचपन है तो ए और बी का हिस्सा बताओ। सी का हिस्सा आपको पता है कि प्रॉप इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम यानी साठ रेशियो के बराबर मिलेगा, बी का एक सौ चालीस मिलेगा और सी का एक सौ बीस मिलेगा। जो साठ है वो ग्यारह सौ पचपन है, तो आपसे एक सौ चालीस प्लस एक सौ बीस यानी दो सौ साठ पूछा गया। साठ बराबर ग्यारह सौ पचपन, यानी हम यहाँ से कह सकते हैं दस बराबर ग्यारह सौ पचपन बटे छः, तो दो सौ साठ कितना हो जाएगा, गुणे में छब्बीस लगा लो, दो सौ साठ इतना हो जाएगा। सॉल्व कर लो भैया, दो तिया छः, दो से ये तेरह हो जाएगा, तीन से काटोगे तीन तिया नौ, तीन अट्ठे चौबीस से तीन सौ पचासी हो जाएगा, तेरह पच्चे पच पैंसठ, हासिल आएगी छः, तेरह अट्ठे चार और छः एक सौ दस, हासिल आएगी ग्यारह, तेरह तिया उनतालीस, ग्यारह पाँच, यानी पाँच हज़ार पाँच रुपये आपको बी और सी को, ए और बी को मिलेगा। ये प्रश्न देखो और उत्तर करो, निन्यानवे प्लस निन्यानवे प्लस निन्यानवे, ठीक है, ग्यारह से शुरू हुआ, तेरह पंद्रह फिर डॉट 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 सड़सठ, कितने टर्म आएंगे आप कहेंगे ग्यारह plus n minus one into common difference दो बराबर सड़सठ, सड़सठ इससे घटेगा छप्पन, दो से डिवाइड होगा अट्ठाईस, यानी एन बराबर उनतीस, यानी टोटल टर्म्स कितने हैं उनतीस। आप एक बात बताओ मुझे <clears throat> कि निन्यानवे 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 कितनी बार आया, उनतीस बार, यानी कि निन्यानवे गुणे उनतीस हो गया। अब अगर योग इधर निकालना है किसका, ग्यारह तेरह पंद्रह सड़सठ डॉट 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 सड़सठ का, तो इसका योग कितना हो जाएगा, आप पहले लिखो बटे में निन्यानवे, ग्यारह प्लस तेरह प्लस पंद्रह प्लस सत्रह प्लस उन्नीस ऐसे सड़सठ तक का योग हो जाएगा एन बाई टू यानी उनतीस बटे दो into first term plus last term ग्यारह प्लस सड़सठ अठहत्तर हो जाएगा, यानी इतना हो जाएगा। दो से कटेगा उनतालीस, ठीक है, तीन से काट दो ये तेरह, तीन से कटेगा तैंतीस, यानी आपका निन्यानवे गुणे उनतीस इधर बचा है, निन्यानवे गुणे उनतीस कितना हो जाएगा, उनतीस सौ में से उनतीस घट जाएगा, यानी अट्ठाईस सौ इकहत्तर इधर हुआ है। अट्ठाईस सौ इकहत्तर में कितना जोड़ना है भैया, ये देखो तेरह गुणे उनतीस यानी कि तीन सौ नब्बे, नब्बे में से तेरह घट जाएगा यानी दो सौ सतहत्तर बटे तैंतीस, ये जोड़ना है। अब ये सॉल्व कर लो तो तैंतीस गुणे इतना करोगे, तैंतीस गुणे अट्ठाईस सौ इकहत्तर कर लो तो तीन इक्कम तीन, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे चौबीस, दो छब्बीस, तीन दूनी छः और दो आठ, फिर एक बार लिख दो छियासी सौ तेरह, जोड़ दो तीन, तीन एक चार, सात आठ छः चौदह, ये चौरानबे <clears throat> चौरानबे सात सौ तैंतालीस, इसमें दो सौ सतहत्तर जोड़ दो, तो हो जाएगा तीन सात दस, चार सात ग्यारह एक बारह, सात दो नौ एक दस, ये पंचानवे हज़ार बीस और बटे में तैंतीस, पंचानवे एक सौ बीस। कैलकुलेशन में हमने कहीं मिस्टेक करी है, देख लेना। ये हो जाएगा छियासी सौ तेरह, दो सौ सतहत्तर हुआ है, तेरह गुणे तीन, ये तीन सौ सतहत्तर होगा, सॉरी, तो तीन सौ सतहत्तर जुड़ेगा तो पंचानवे हज़ार एक सौ बीस बटे तैंतीस आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया। फटाक से वैल्यू पुट करो, खत्म करो। वैल्यू क्या पुट करोगे आप, टेन कॉट साइन कॉस जहाँ सारे दिख रहे हैं वहाँ जीरो और नाइन्टी और पैंतालीस ना पुट करना, तो तीस पुट कर लो। तीस पुट करोगे, टेन तीस की value one upon root three, sec तीस की वैल्यू होती है two upon root three minus one upon ये one upon root three minus two upon root three plus one, वो ऊपर हो गया तीन अपॉन रूट तीन यानी रूट तीन माइनस वन ऊपर, और यहाँ पे वन रूट तीन माइनस वन ऊपर, और यहाँ पे हो जाएगा one minus one by root three यानी कि root three minus one by root three, one minus ये बचेगा वन माइनस वन बाई, हाँ ठीक है। तो ये root three minus one root three minus one cut जाएगा, यानी आपका उत्तर हो जाएगा रूट थ्री। अब ऑप्शन में अगर पुट करो, इसमें पुट करो तो हो जाएगा वन प्लस साइन तीस एक बटे दो बटे कॉस तीस रूट तीन बटे दो, ऊपर हो रहा है तीन बटे दो, नीचे हो रहा है रूट तीन बटे दो, दो दो कट गया, तीन में रूट तीन से डिवाइड करेंगे इधर, इसकी भी वैल्यू रूट थ्री, इसकी भी वैल्यू रूट थ्री, तो आपका आंसर ये वाला हो जाएगा। लो भैया, कहा गया A B C right angle triangle है जिसमें बी कोण जो है ये ए है, ये बी है, ये सी, ये राइट एंगल है। कहा गया बी डी परपेंडिकुलर है ए सी पे, तो आपसे कहा गया बी डी की वैल्यू क्या होगी, बी डी की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, बी डी की वैल्यू क्या होगी, बी डी की वैल्यू क्या होगी ये पूछा गया। ये प्रश्न मैंने सही लिखा है, एक बार मैं चेक कर ले रहा हूँ। बी डी स्क्वायर की, यहाँ पे बी डी स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी। आप हमेशा याद रखना कि बी डी स्क्वायर ये रिजल्ट ही होता है कि अगर बी से डी पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया तो जो बी डी स्क्वायर होगा, यानी बी डी स्क्वायर की जो वैल्यू होगी वो जो दो टुकड़े कर्ण के बनेंगे उनका, यानी कि जो एक कर्ण होगा उसके दोनों टुकड़े के गुणनफल के बराबर होगा, यानी बी डी स्क्वायर बराबर होता है A D into D C. क्यों होता है? आप एक काम करो, आप इसको दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे, A D B, A D B similar हो जाएगा बी डी सी के, ए डी बी सिमिलर हो जाएगा सी बी डी के। उसमें अगर मैं देखूँ तो ये देखो, ये कोण थीटा है तो ये नाइन्टी माइनस थीटा हो जाएगा, ये नाइन्टी माइनस थीटा तो ये थीटा। अब आप देखो दोनों सिमिलर हो गए, सिमिलर हो गए तो आप कह सकते हैं कि इसमें अगर मैं नाइन्टी माइनस थीटा के सामने की भुजा लूँ तो हो जाएगा बी डी बटे इसमें थीटा के सामने की भुजा लूँ तो ये डी सी बराबर। इसमें अगर हमने नाइन्टी माइनस थीटा के सामने की भुजा ली है तो इसमें भी नाइन्टी माइनस थीटा के सामने की भुजा लेनी पड़ेगी, यानी ए डी बटे हमने फिर थीटा के सामने की भुजा लेनी पड़ेगी, क्योंकि हमने पहले इसमें नाइन्टी माइनस थीटा के सामने की भुजा ली, फिर थीटा के सामने, तो ऐसे दूसरे वाले ट्रायंगल में नाइन्टी माइनस थीटा के सामने की भुजा ली, फिर थीटा के सामने, थीटा के सामने कौन सी भुजा है बी डी, बी डी गुणे बी डी, बी डी स्क्वायर बराबर A D into D C, तो आपका आंसर ये हो जाएगा। प्रूफ भी पता चल गया। कहा गया राजू जो है अपनी आय का दस परसेंट और बीस परसेंट ट्रांसपोर्ट और फूड पे ख़त्म करता है, तीस परसेंट बचे हुए का क्लॉथिंग पे खर्च करता है, रेस्ट जो है वो बचाता है। सेविंग इतनी है तो आपको टोटल एक्सपेंडिचर फूड और फूड और क्लॉथिंग पे बता बचाना बताना है। दस परसेंट उसने खर्च कर दिया ट्रांसपोर्ट पे, फूड पे खर्च कर दिया बीस, यानी टोटल तीस परसेंट हो गया। अब बचा कितना, सत्तर, सत्तर का तीस परसेंट वो क्लॉथिंग पे खर्च करता है, यानी इक्कीस परसेंट वो क्लॉथिंग पे खर्च करता है। टोटल खर्चा कितना हो गया, दस बीस तीस और इक्कीस इक्यावन, यानी बचा कितना उनचास परसेंट। उनचास परसेंट बराबर दिया गया छब्बीस हज़ार चार सौ साठ। तो आपसे कब बता पूछा गया कि फूड और क्लॉथिंग पे खर्चा कितना है, यानी कि बीस और इक्कीस, इकतालीस की वैल्यू पूछी गई। सात से काट दो, सात सत्ता उनचास, सात से काटोगे सात इक्कीस, सात सत्ता उनचास, सात अट्ठे छप्पन, सात से फिर से काट दो, सात पचे पैंतीस, एक परसेंट बराबर पाँच सौ चालीस, तो इकतालीस परसेंट, इकतालीस गुणे पाँच सौ चालीस हो जाएगा, इकतालीस जीरो में जीरो, इकतालीस चौको एक सौ चौंसठ हासिल आएगी सोलह, इकतालीस पंचे दो सौ पाँच, सोलह दो सौ इक्कीस, यानी इक्कीस हज़ार बाईस हज़ार एक सौ चालीस आंसर। एक आर्टिकल है जिसको पच्चीस परसेंट नुकसान पे बेचा जाता है, यानी कि चार का खरीदा गया तो तीन का बेच रहे हैं। अब कहा गया कॉस्ट प्राइस को दो गुना कर दिया गया, यानी आठ कर दिया गया, और सेलिंग प्राइस को कितना बढ़ा दिया गया, सेलिंग प्राइस को कितना बढ़ा दिया गया, सेलिंग प्राइस को छः सौ साठ से बढ़ा दिया गया, यानी कि अगर चार एक्स था तो ये आठ एक्स हो गया, तीन एक्स पे बेचा जा रहा था तो अब तीन एक्स प्लस छः सौ साठ पे बेचा जा रहा है। कहा गया अब प्रॉफिट होने लगा बीस परसेंट, बीस परसेंट का प्रॉफिट, यानी बीस परसेंट का प्रॉफिट आठ एक्स अगर क्रय मूल्य है, बीस परसेंट का प्रॉफिट लेने के लिए हमें कितने में बेचना पड़ेगा, नौ पॉइंट छः एक्स में। इन नौ पॉइंट छः एक्स बराबर three x plus six sixty, यानी six point six x six sixty, यानी एक्स बराबर हो जाएगा हंड्रेड। तो आपसे आर्टिकल का मूल लागत पूछा गया था, यानी फोर एक्स की वैल्यू पूछी गई थी, आपका आंसर चार सौ हो जाएगा। एक वस्तु है जिसका मूल्य अट्ठाईस हज़ार मार्क किया गया, कहा गया इस पर अगर हम चौबीस परसेंट का डिस्काउंट दें, एक सोलह परसेंट दस परसेंट, तो कहा गया किस तरीके से सबसे कम बिक्री मूल्य होगा। देखो चौबीस परसेंट का डिस्काउंट दोगे तो छिहत्तर परसेंट में बिकेगी वस्तु, छिहत्तर परसेंट, और सोलह परसेंट और दस परसेंट का क्रमिक छूट दोगे तो रिजल्टेंट छूट कितनी हो जाएगी, सोलह प्लस दस माइनस सोलह गुणे दस बटे सौ, यानी कि एक दशमलव छः, यानी छब्बीस में से एक दशमलव छः घटेगा तो ये कितना हो जाएगा चौबीस दशमलव चार परसेंट। अब आपको न्यूनतम विक्रय मूल्य बताना है, यहाँ पे चौबीस परसेंट का डिस्काउंट है, यहाँ पे चौबीस पॉइंट चार, तो ज़्यादा डिस्काउंट कहाँ पे, यहाँ पे, यानी कि न्यूनतम विक्रय मूल्य बी में होगा, तो आपका ऑप्शन जो बी वाला है वही सही होगा, यानी कि ए वाले तो गायब हो गए। अब देखो चौबीस पॉइंट चार परसेंट का डिस्काउंट, चौबीस पॉइंट चार परसेंट का डिस्काउंट यानी कितने की रही, पचहत्तर पॉइंट छः परसेंट, अट्ठाईस हज़ार का दस परसेंट कितना है अट्ठाईस सौ, तो सत्तर परसेंट कितना हो जाएगा अट्ठाईस सौ गुणे सात, पाँच परसेंट और चौदह सौ हो जाएगा, और पॉइंट छः परसेंट अगर पाँच पर इसका एक परसेंट की बात करूँ तो दो सौ अस्सी है, तो दशमलव छः परसेंट हो जाएगा अट्ठाईस गुणे छः यानी एक सौ अड़सठ, यानी इतना हमें बिकनी चाहिए। सात गुणे अट्ठाईस सौ कितना हो जाएगा, सात अट्ठे छप्पन, या उन्नीस हज़ार छः सौ हो गया। उन्नीस हज़ार छः सौ में चौदह सौ जोड़ोगे तो ये बीस हज़ार इक्कीस हज़ार हो जाएगा, इक्कीस हज़ार प्लस एक सौ अड़सठ यानी इक्कीस हज़ार एक सौ अड़सठ रुपये में बिकेगा बेबी में। तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बेबी में बिकेगा इक्कीस हज़ार एक सौ अड़सठ रुपये में। वैल्यू बतानी है इसकी, देखो उनतीस पॉइंट एक छः प्लस इतना प्लस इतना, देखो उनतीस पॉइंट एक छः का वर्गमूल अगर आप निकालने जाओ, पहले एक काम करो रूट के अंदर ही उनतीस सौ सोलह लिखो इसको, और यहाँ पे एक सौ सोलह दशमलव छः चार यानी कि एक दो जीरो इधर भी बढ़ा दो, प्लस ऐसे यहाँ पे देखो ये लिखा है उनतीस दशमलव एक छः यानी उनतीस सौ सोलह लिखो, यहाँ पे लिख लो ग्यारह छः छः चार दो जीरो, प्लस यहाँ पे लिख दो छत्तीस, यहाँ पे लिख दो छत्तीस सौ, ठीक है। अब इसको सॉल्व करना है, हमने दशमलव हर जगह हटा दिया। यहाँ <clears throat> यहाँ पे अगर देखो तो आठ से कट रहा है, आठ से काट दो, आठ इक्कम आठ, तीन आठ चौको बत्तीस, आठ इक्कम आठ, आठ चौको बत्तीस, आठ पंचे चालीस, आठ अट्ठा चौंसठ, आठ से काटोगे आठ तिया चौबीस, पाँच इक्यावन, आठ छः अड़तालीस, तीन छत्तीस, आठ चौको बत्तीस, ये इतना हो जाएगा। फिर दो से काट दो ये सात सौ उनतीस हो जाएगा, दो से काटोगे तो ये कितना हो जाएगा दो अट्ठारह दो सौ पच्चीस, ठीक है, अट्ठारह दो सौ पच्चीस। अब <clears throat> देखो यहाँ पे अगर काटोगे आठ से तो ये कितना होता है चौदह सौ अट्ठावन हो जाता है, चौदह सौ अट्ठावन के बाद ट्वेल्व जीरो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आठ से काटोगे आठ तिया चौबीस और ये तीन सौ चौंसठ हो जाएगा, ए, कितना हो जाएगा आठ तिया चौबीस, ये चार से कटेगा, आठ से ना कट के चार से काटो, चार से काटोगे तो कितना हो जाएगा भैया, चार से काटोगे चार दूनी आठ, चार नौ छत्तीस, फिर ये सोलह ट्वेल्व जीरो, और चार से यानी आप ऐसे कह सकते हो कि ये सीधे एक बटे चार सौ लिखा हुआ है ना, एक बटे चार सौ, एक बटे चार सौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा एक बटे बीस, ये एक बटे सौ लिखा हुआ है यानी एक बटे दस इसका वर्गमूल। एक सौ बयासी पच्चीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा, पच्चीस का वर्गमूल पाँच, और किन दो संख्याओं का क्रमागत संख्याओं का गुणनफल एक सौ बयासी है, तेरह और चौदह का, तो छोटा वाला तेरह यानी एक सौ पैंतीस बटे सत्ताईस इधर लिखा हुआ है, और प्लस एक बटे बीस धन एक बटे दस ये कितना हो जाएगा तीन बटे बीस, ठीक है। सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस यानी पाँच प्लस तीन बटे बीस यानी बीस पंचे सौ और तीन एक सौ तीन बटे बीस आपका उत्तर हो जाएगा। क्लियर हो गया। अगला प्रश्न देख लो, सात बटे दो धन ग्यारह बटे तीन धन सात बटे छः ऐसे सॉल्व करना। पहले सात बटे दो वालों को एक साथ ले आओ, यानी आपका लिखा सात बटे दो धन सात बटे छः धन सात बटे बारह डॉट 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 प्लस सात बटे एक सौ छप्पन। दूसरे केस में आओ, ये लिखा हुआ ग्यारह बटे तीन धन ग्यारह बटे पंद्रह धन ग्यारह बटे पैंतीस डॉट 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 ग्यारह बटे पाँच सौ पचहत्तर लिखा हुआ। योग निकालना है। देखो अगर मैं इसमें ऊपर वाले में सात कॉमन ले लूँ तो लिखा है सात टाइम्स ऑफ एक बटे दो, एक बटे दो को लिख सकते हैं एक माइनस एक बटे दो, फिर एक बटे छः, एक बटे दो माइनस एक बटे तीन हो जाएगा, एक बटे बारह, एक बटे तीन माइनस एक बटे चार हो जाएगा, ऐसे डॉट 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 ये हो जाएगा एक बटे बारह माइनस एक बटे तेरह, एक सौ छप्पन। यहाँ पे अगर मैं ग्यारह कॉमन ले लूँ, ग्यारह बटे दो कॉमन ले लूँ तो ये लिखेगा दो बटे तीन, फिर दो बटे पंद्रह, फिर दो बटे पैंतीस। दो बटे तीन को लिख सकते हैं एक माइनस एक बटे तीन, प्लस ऐसे दो बटे पंद्रह को लिख सकते हैं एक बटे तीन माइनस एक बटे पाँच, ऐसे एक बटे दो बटे पैंतीस को लिख सकते हैं एक बटे पाँच माइनस एक बटे सात, और ऐसे डॉट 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 दो बटे पाँच सौ पचहत्तर को लिख सकते हैं एक बटे ये पच्चीस तेईस, एक बटे तेईस माइनस एक बटे पच्चीस, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखना, हमने यहाँ पे दो पार्ट में डिवाइड कर लिया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये बीच वाले सारे कट जाएंगे, यानी बचेगा कितना, एक बटे पच्चीस लास्ट में बचेगा, बाकी सारे कट जाएंगे। यानी नीचे वाले का सम आया ग्यारह बटे दो गुणे एक माइनस एक बटे पच्चीस यानी चौबीस बटे पच्चीस, यानी आपका सम आ गया नीचे वाले सीरीज का एक सौ बत्तीस बटे पच्चीस। ऊपर वाले में देखो तो एक बटे दो, एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे तीन, ऐसे एक बटे चार, एक बटे बारह तक कट जाएगा, यानी बचेगा एक माइनस एक बटे तेरह। एक माइनस एक बटे तेरह कितना होता है, बारह बटे तेरह, यानी इसका सम हो गया सात गुणे बारह बटे तेरह, यानी कि चौरासी बटे तेरह हो गया। अब इन्हीं दोनों का योग निकालना है तो चौरासी बटे तेरह प्लस एक सौ बत्तीस बटे पच्चीस, पच्चीस गुणे चौरासी, पच्चीस गुणे अस्सी कितना हो जाएगा, पच्चीस गुणे अस्सी कितना हो जाएगा भैया, दो हज़ार, दो हज़ार में चार सौ और जुड़ जाएगा, यानी कि इक्कीस सौ हो गया, इक्कीस सौ इधर हो गया, और प्लस तेरह गुणे ये कितना, तेरह गुणे एक सौ बत्तीस, तेरह दूना छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, दो इकतालीस, और तेरह के नाम तेरह चार सत्रह, यानी इक्कीस सौ में से सत्रह सौ सोलह जुड़ जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा अड़तीस सौ सोलह, और नीचे बटेगा बचेगा पच्चीस गुणे तेरह, पच्चीस गुणे बारह तीन सौ, उसमें पच्चीस और ऐड हो जाएगा तीन सौ पच्चीस, तो आपका आंसर अड़तीस सौ सोलह बटे तीन सौ पच्चीस हो जाएगा। मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। कोई क्लास है उसके सात स्टूडेंट का एवरेज जो है अट्ठाईस है, कहा कि पहले तीन का एवरेज तीस है। Age of fourth student is four less than age of fifth student, age of last two student is same and is five years more than average age of first three students, what is the average age of fourth and fifth student. देखो सात स्टूडेंट का औसत अगर अट्ठाईस है तो उनका योग सात गुणे अट्ठाईस हो जाएगा, यानी एक सौ छियानवे हो जाएगा। पहले तीन का एवरेज जो है वो कितना है, तीस है, यानी पहले तीन का योग कितना हो जाएगा ninety. Age of fourth student is four years less than fifth student, यानी फिफ्थ स्टूडेंट का अगर एक्स है तो इसका एक्स माइनस फोर है, ठीक है। अब ये हो गया तीन चार पाँच, पाँच स्टूडेंट तक हो गया। Age of last two students is same, यानी age of last two students, age of last two student is same and is five more than average age of first three student. First three age मतलब अंतिम दो छात्रों की उम्र समान है, अंतिम दो छात्रों की उम्र समान है, और क्या कहा गया कि जो वो वो है वो पहले तीन छात्रों से पाँच वर्ष अधिक है। पहले तीन छात्रों की औसत आयु कितनी थी, तीस, उससे पाँच ज़्यादा पैंतीस, यानी कि जो छठवें और सातवें छात्र हैं उनकी आयु पैंतीस पैंतीस है। अरे एवरेज पैंतीस और दोनों की आयु बराबर, तो यानी दोनों की आयु पैंतीस पैंतीस। अब अगर चौथे और पांचवें छात्र की औसत आयु क्या है, आपने कहा तीन छात्र, चार छात्र, पाँच छात्र, छः और सात, सबकी आयु का योग निकालो। नब्बे और सत्तर, एक सौ साठ, एक सौ साठ इससे घटेगा छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस में चार और जुड़ जाएगा, यह चालीस हो जाएगा, यानी टू एक्स बराबर चालीस, यानी एक्स बराबर बीस, एक्स बराबर बीस हो गया, तो एक्स माइनस फोर और एक्स का average two x minus four by two यानी एक्स माइनस टू हो जाएगा, एक्स बराबर बीस है तो एवरेज कितना हो जाएगा, अट्ठारह साल हो जाएगा। क्लियर हो गया।
कहा गया कि कितनी अभाज्य संख्या है तिरपन से लेकर सत्तानवे तक। अब तिरपन से लेकर सत्तानवे तक कुल संख्या है कितनी, सत्तानवे माइनस तिरपन प्लस एक यानी कि पैंतालीस संख्या है। अब आप वो ऐसे गिनने जाओगे तो गलत, आप अभाज्य संख्या जोड़ लो तिरपन से सत्तानवे तक, तिरपन, उनसठ, इकसठ, तिरसठ, पैंसठ, सड़सठ, उनहत्तर, इकहत्तर, तिहत्तर, पचहत्तर, सतहत्तर, उन्यासी, इक्यासी, तिरासी, पचासी, सतासी, नवासी और इक्यानवे, छियानवे, सत्तानवे, सत्तानवे। ये संख्याएं होंगी जो अभाज्य संख्याएं होंगी। यानी तीन, तीन, छः, चार, दस संख्याएं अभाज्य, पैंतालीस में से दस, दस अभाज्य यानी भाज्य कितनी हो जाएगी, कंपोजिट कितनी हो जाएगी, पैंतालीस माइनस दस यानी पैंतीस। आपको अगर ये फॉर्मूला याद हो, अगर आपको सबको याद हो ये चीज़ कि मैंने ये करवाया था, किस में करवाया था, स्टार बैच में, कि भैया अगर कोई ट्रायंगल है उसकी साइड्स एक्स वाई और जेड है तो तीन केस होते हैं। एक होता है X square plus Y square less than Z square, ये अधिक कोण त्रिभुज होता है, अधिक कोण मतलब ऑब्ट्यूज, अगर ये केस हो रहा है तो ऑब्ट्यूज एंगल। अगर X square plus Y square बड़ा है जेड स्क्वायर से तो वो होता है एक्यूट एंगल यानी न्यून कोण, यहाँ पे एक्यूट एंगल हो जाएगा। और अगर X square plus Y square बराबर जेड स्क्वायर किया तो ये राइट एंगल, ये राइट एंगल होता है, ये एक्यूट एंगल होता है, ये ऑब्ट्यूज एंगल होता है। ठीक है, एक शंकु दिया गया, उसकी स्लैंट हाइट यानी एल बराबर दिया गया बीस सेंटीमीटर, एरिया ऑफ बेस यानी पाई आर स्क्वायर बराबर छः सौ सोलह। आपसे कर्व्ड सरफेस एरिया पूछा गया यानी पाई आर एल पूछा गया, पाई आर स्क्वायर बराबर छः सौ सोलह यानी हम कह सकते हैं ये बाईस बटे सात लिखा हुआ है, बाईस से काटोगे बाईस दूना चौवालीस, बाईस अट्ठे एक सौ छिहत्तर, यानी आर स्क्वायर बराबर अट्ठाईस गुणे सात यानी एक सौ छियानबे, यानी आर बराबर चौदह, आर बराबर चौदह तो पाई आर एल यानी बाईस बटे सात गुणे चौदह गुणे बीस, सात दूनी चौदह, बाईस दूना चौवालीस गुणे बीस, आठ सौ अस्सी आपका आंसर हो जाएगा, आठ सौ अस्सी आपका आंसर हो जाएगा। क्या कहा गया, A B C D F regular hexagon है यानी कि समषटभुज है, समषटभुज है, ड्रॉ कर लो, ये समषटभुज है। ठीक है, कितनी भुजाएं हैं, तीन और तीन, एक मिनट, समषटभुज बोला गया था, ये आपका समषटभुज। नामकरण कर दो A B C D E F। ठीक है, आपसे कहा गया इसकी भुजा छत्तीस सेंटीमीटर की है तो आपको बताना है ए बी सी का क्षेत्रफल क्या होगा, ये क्षेत्रफल बताना है। देखो आपको पता है कि समषटभुज जो होता है उसका interior angle N minus two upon N into कितना होता है, वन एट्टी, यही होता है सबके लिए। आपको पता है इंटीरियर एंगल की वैल्यू कितनी होती है, N minus two upon N into one eighty degree. ठीक है, <clears throat> अगर रेगुलर पॉलीगॉन एन बराबर छः रखोगे तो ये हो जाएगा, इसका इंटीरियर एंगल कितना हो जाएगा, चार बटे छः गुणे एक सौ अस्सी, यानी ये एंगल हो जाएगा एक सौ बीस। अब आपको ट्रायंगल ए बी सी का एरिया चाहिए, ट्रायंगल ए बी सी का एरिया चाहिए। आपको पता है ए बी भी छत्तीस है, बी सी भी छत्तीस है, इनके बीच का कोण एक सौ बीस डिग्री है, तो इसका एरिया हो जाएगा हाफ इंटू ए बी गुणे बी सी, यानी छत्तीस गुणे छत्तीस और गुणे साइन एक सौ बीस। साइन एक सौ बीस कितना होता है, रूट तीन बटे दो, दो से ये कटा अट्ठारह, अट्ठारह गुणे छत्तीस, ये दो से काट दो, ये भी अट्ठारह, अट्ठारह गुणे अट्ठारह तीन सौ चौबीस और रूट तीन, ये किसका एरिया आया है, ए बी सी का एरिया आया है। समझ में आ गया क्या कहा गया? कंपाउंड इंटरेस्ट एक सर्टेन सम पे आठ परसेंट रेट से दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट दो साल का आठ परसेंट की रेट से छाछठ सौ छप्पन है। अगर what would be the simple interest on the same sum for two years, उतने ही सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। देखो दो साल का आठ आठ परसेंट की रेट से कितना हो जाता है, sixteen point six four percent, ये बराबर दिया गया है छाछठ सौ छप्पन, यानी एक परसेंट बराबर चार हो जाएगा, एक परसेंट बराबर चार यानी कि चार सौ, चार हज़ार, चार सौ, एक परसेंट बराबर चार सौ यानी हंड्रेड परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, एक परसेंट बराबर चार सौ हो रहा है, सोलह चौको चौ, हाँ ठीक, एक परसेंट बराबर चार सौ यानी हंड्रेड परसेंट आप निकाल सकते हो, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है। एक परसेंट बराबर चार सौ, अब दो साल में आठ परसेंट की रेट से सोलह परसेंट ही तो ब्याज मिलेगा, तो सिंपल इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, सोलह चौको चौंसठ सौ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखो कहा गया difference between average of first one forty eight even, देखो अगर पहली एन इवन नंबर्स का योग पूछा जाए तो n into n plus one होता है, एन इवन नंबर, और अगर पहली एन ऑड नंबर्स का योग पूछा जाए तो एन स्क्वायर। अब आपको एवरेज निकालना है तो एवरेज अगर एन सम संख्याओं का योग इतना है तो एन से डिवाइड कर देंगे, यानी एवरेज हो जाएगा एन प्लस वन, और अगर एन विषम संख्याओं का योग एन स्क्वायर है तो एवरेज होता है एन स्क्वायर बाई एन यानी एन। अब आपसे कहा गया पहली एक सौ अड़तालीस सम संख्याओं का औसत, यानी इसका औसत कितना हो जाएगा एक सौ उनचास, और पहली एक सौ उनतीस विषम संख्याओं का यानी ये हो जाएगा एक सौ उनतीस, एन बराबर एक सौ उनतीस, तो यहाँ पे एक सौ उनतीस हो जाएगा। इन्हीं दोनों का पूछा गया था डिफरेंस, तो डिफरेंस कितना हो जाएगा एक सौ उनचास में से एक सौ उनतीस घटेगा बीस। क्लियर। दो कंसेंट्रिक सर्कल्स हैं, उनकी रेडियस are और आर मान लो, तो उनके बीच का जो कहा गया डिफरेंस बिटवीन एरियाज, तो एरिया का डिफरेंस कितना हो जाएगा pi into r square minus r square, ये बराबर दिया गया दो सौ चौंसठ। यानी यहाँ से आपसे पूछा गया difference between squares of their radius, यानी इसकी वैल्यू पूछी गई, तो सात बटे बाईस इधर ले आओ, बाईस से काटोगे ये कितना आ जाएगा बाईस से कम बाईस, बाईस दूना चौवालीस, तो r square minus r square बारह सत्ते चौरासी हो जाएगा, काम खत्म। सिंप्लीफाइड वैल्यू पूछी गई, देखो x plus y plus z into x y plus y z plus z x minus x y z upon three. देखो अगर मैं यहाँ पे x बराबर वाई बराबर जेड मान लूँ, या ऐसा ना मानो, मान लो x बराबर एक है, y बराबर दो है और z बराबर जीरो है, तो पहले पे जहाँ जहाँ z है वो ख़त्म हो जाएगा, ये ख़त्म हो गया, अब यहाँ पे देखो x plus y plus z तीन गुणे x y plus y z plus z x, यानी एक्स वाई बचा कितना बचा दो, छः ऊपर बचा, नीचे बचा एक प्लस दो तीन, वाई प्लस जेड दो, जेड प्लस एक्स एक, यानी कि आपका ऊपर बचा छः नीचे बचा छः, आपका आंसर छः बटे छः यानी कि उत्तर एक हो गया। बस काम खत्म हो गया, उत्तर एक आ जाएगा। कहा गया ए बी सी कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार और दस हज़ार रुपये लगा के, बीस, पच्चीस और दस हज़ार लगाते हैं। पाँच महीने बाद ए ने चार हज़ार और ऐड कर दिया यानी कि चौबीस हज़ार। छः महीने बाद सी ने आठ हज़ार और ऐड कर दिया, छः महीने बाद सी ने आठ हज़ार और सी ने आठ हज़ार और ऐड कर दिया, सी ने आठ हज़ार और ऐड कर दिया। और चार महीने बाद शुरू के बी ने आठ हज़ार निकाले थे, चार महीने बाद शुरू के बी ने आठ हज़ार निकाले थे। तो कहा गया अगर उनको साल के अंत में एक्स रुपए का प्रॉफिट हो तो उनके प्रॉफिट का रेशियो बताना है। देखो अगर मैं बात करूं ए ने, तो ए ने बीस हज़ार लगाए बारह महीने के लिए। देखो ए ने बीस हज़ार लगाए बारह महीने के लिए, बीस हज़ार बारह महीने के लिए, और जो ये चार हज़ार बढ़ाए वो केवल सात महीने के लिए, यानी ए का शेयर कितना हो जाएगा बीस गुणे बारह दो सौ चालीस, और प्लस चार हज़ार सात महीने के लिए यानी अट्ठाईस, यानी ए ने टोटल कितना लगाया दो सौ अड़सठ। बी ने पच्चीस हज़ार चार महीने के लिए लगाए यानी सौ, या पच्चीस हज़ार बारह महीने के लिए लगाए, या ऐसे मान लो पच्चीस हज़ार चार महीने के लिए यानी कि सौ, और प्लस सत्रह हज़ार आठ महीने के लिए लगाए यानी कि एक सौ छत्तीस और, यानी कि दो सौ छत्तीस इसका टोटल इन्वेस्टमेंट। सी ने दस हज़ार कितने महीने तक लगाए छः महीने तक यानी साठ इधर, और फिर छः महीने तक अट्ठारह हज़ार लगाए यानी एक सौ आठ, यानी इसने कितना इन्वेस्ट करा एक सौ अड़सठ। तो आपसे कहा गया प्रॉफिट का रेशियो बताना है, दो सौ अड़सठ, दो सौ छत्तीस, एक सौ अड़सठ, किससे काट सकते हो चार से, चार से काटोगे चार चौको सोलह, चार दूनी, चार से काटोगे ये उनसठ, चार से काटोगे चार छक्के चौबीस और चार सत्तर, यानी सड़सठ, उनसठ और बयालीस रेशियो हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन करेक्ट। एक दुकानदार है वो अट्ठारह परसेंट नुकसान पे अपनी वस्तु बेचता है। कहा गया अगर सेलिंग प्राइस को एक सौ चौवालीस रुपये बढ़ा दिया जाए, सेलिंग प्राइस को एक सौ चौवालीस रुपये बढ़ा दिया जाए, ठीक है, और कॉस्ट प्राइस को तीस परसेंट से घटा दिया जाए तो बीस परसेंट का प्रॉफिट है। देखो मान लो कि सौ एक्स उसका क्रय मूल्य था, वो बयासी एक्स का बेचता था, अभी उस एक सौ चौवालीस रुपये ज़्यादा लेने लगा और उसकी कॉस्ट प्राइस को कहा गया तीस परसेंट से घटा दिया, यानी कॉस्ट प्राइस सत्तर एक्स हो जाए, तो कहा गया बीस परसेंट का प्रॉफिट होता है, यानी सत्तर एक्स पे अगर बीस, बीस परसेंट का प्रॉफिट होगा यानी कि चौदह एक्स का प्रॉफिट, यानी चौरासी एक्स विक्रय मूल्य होगा। चौरासी एक्स बराबर बयासी एक्स प्लस एक सौ चौवालीस यानी टू एक्स बराबर एक सौ चौवालीस यानी एक्स बराबर बहत्तर। तो मूल विक्रय मूल्य आपसे पूछा गया यानी बयासी एक्स की वैल्यू पूछी गई, तो सत्तर बहत्तर गुणे बयालीस यूनिट डिजिट चार और सात अट्ठे छप्पन, आपका आंसर क्या हो जाएगा कैलकुलेशन करके बताना, उनसठ सौ चार हो गया, इकसठ सौ चौबीस, करेक्ट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न बचाओ, चलो कहा गया एक व्यक्ति है जो चावल खरीदता है, बहुत चावल खाता है, अगर राइस की प्राइस अगर पच्चीस परसेंट कम हो जाए तो वो तीस किलो ज़्यादा सेम खर्चे में खरीद सकता है। देखो आप एक काम करो, चार एक्स पहले क्रय मूल्य मान लो और घटने के बाद ये तीन एक्स बचा, चार एक्स से चौवन सौ में कितना खरीदेगा, चौवन सौ बटे चार, यानी कि चौवन सौ बटे चार कितना हो जाएगा, चौवन सौ बटे चार कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तेरह सौ पचास बटे एक्स, यानी कि पहले वो खरीदता था तेरह सौ पचास बटे एक्स, अब खरीदता है अट्ठारह सौ बटे एक्स। दोनों वजन का अंतर कितना आ रहा है चार सौ पचास बटे एक्स, जो कि दिया कितना गया है तीस किलोग्राम, यानी एक्स बराबर यहाँ से कितना हो गया पंद्रह। आपसे कहा गया चावल का वास्तविक मूल्य यानी चार एक्स यानी साठ रुपये प्रति किलोग्राम चावल मिलता था। कहा गया कि ए अकेला एक कार्य को चौदह दिन में कर सकता है, बी अकेले उसी काम को अट्ठाईस दिन में कर सकता है, ठीक है, और सी अकेले उसी काम को छप्पन दिन में। उन्होंने काम एक साथ करना शुरू किया और completed the work such that B was not working on last two days, A did not work in last three days. देखो ए चौदह दिन में चौदह अट्ठाईस और छप्पन का एलसीएम ले लो तो कितना हो जाएगा छप्पन यूनिट, यानी टोटल छप्पन यूनिट काम है। तो एक दिन में चार, बी अट्ठाईस दिन में छप्पन एक दिन में दो, सी छप्पन दिन में छप्पन यानी एक दिन में। अगर एक्स दिन टोटल काम चला तो आपसे कहा गया कि बी लास्ट दो दिन काम नहीं करता यानी बी एक्स माइनस टू दिन, और ए ने तीन दिन काम नहीं किया यानी एक्स माइनस तीन। ए ने टोटल काम कितना किया चार एक्स माइनस बारह, बी ने कितना काम किया टू एक्स माइनस चार, और सी ने कितना काम किया एक्स। टोटल बराबर कितना हो गया छप्पन, यानी चार दो छः एक सात, सात एक्स माइनस सोलह बराबर छप्पन यानी सात एक्स बराबर बासठ, यानी एक्स बराबर ओ बहत्तर। देखो सात एक्स माइनस सोलह बराबर छप्पन यानी सात एक्स बराबर बहत्तर यानी एक्स बराबर बहत्तर बटे सात, यानी कितने दिन में काम खत्म हो बहत्तर बटे सात दिन में। क्लियर। कहा गया कि पाई चार्ट जो है छह अलग अलग डिपार्टमेंट में पुरुषों की संख्या दिखाता है, अब डिग्री में दिया गया है, ठीक है सारा। कहा गया नंबर ऑफ मेल्स एस में हज़ार अस्सी है यानी चौवन बराबर हज़ार अस्सी यानी एक डिग्री बराबर बीस है। आप समझिएगा। कहा गया कि total number of males T और पी में अगर जे हो, टी और पी में मेल्स की संख्या कितनी है भाई साहब, टी और पी में एक सौ बीस, एक सौ बीस कितना हो जाएगा चौबीस सौ, और यानी जे की वैल्यू चौबीस सौ, के की वैल्यू कहा गया कि पी और क्यू का डिफरेंस, पी और क्यू का डिफरेंस साठ डिग्री यानी कि कितना हो जाएगा साठ डिग्री कितना हो जाएगा बारह सौ। जे की वैल्यू चौबीस सौ, के की वैल्यू बारह सौ, दोनों का योग छत्तीस सौ। देखो ऐसे प्रश्न कैसे किए जाते हैं, ए बराबर दिया गया, बी बराबर दिया गया, सी बराबर। आपको क्या काम करना है, ए बराबर इसको फ्रैक्शन में कैसे बदलते हैं। देखो तीन सौ बारह लिखो, तीन सौ बारह में से जिस पे बार नहीं लगा वो घटा दो तो तीन सौ नौ बचेगा, और बट्टे में क्या लगाओ, जितने अंक पे बार है उतना नौ और जितने पे बार नहीं है उतना जीरो। बी ऐसे कितना हो जाएगा, A plus B plus C यहीं लिख दे रहा हूँ। बी कितना हो जाएगा, चार सौ पंद्रह में से चार घटेगा चार सौ ग्यारह बटे नौ सौ नब्बे। ऐसे इसका हो जाएगा तीन सौ नौ माइनस तीस तो ये हो जाएगा दो सौ उनासी बटे ये हो जाएगा नौ जीरो जीरो, ठीक है। नौ से इसको काट दो, ये हो जाएगा सौ। ये नौ से काटोगे नहीं, नौ से ना काटो, ये दस से काट दो, सॉरी एक मिनट <coughs> सॉरी। अब नौ से काटोगे तो ये हो जाएगा सौ, नौ से काटोगे इकतीस हो जाएगा। एलसीएम ले लो तो ये दोनों तो जुड़ जाएंगे, तीन सौ नौ चार सौ ग्यारह यानी कि सात सौ बीस बटे नौ सौ नब्बे। ये कटा ये कटा, नौ से ग्यारह हुआ, नौ से आठ बहत्तर यानी आठ बटे ग्यारह धन इकतीस बटे सौ हुआ। एलसीएम ले लो आठ सौ इकतीस, आठ सौ और तीन सौ तीस यानी कि ग्यारह सौ तीस और ग्यारह, ग्यारह सौ तीस और ग्यारह, ग्यारह सौ तीस और ग्यारह, ग्यारह सौ इकतालीस बटे ग्यारह सौ आपका आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखो कहा गया क्यूब रूट ऑफ एन जो है वो ऐसी वैल्यू है जो छः से तो बड़ा है और सात से छोटा है। क्यूब कर दो, यानी एन जो है वो सात के क्यूब यानी तीन सौ तैंतालीस से छोटा होगा और दो सौ सोलह से बड़ा होगा। अब एन की कितनी वैल्यूज पॉसिबल हैं दो सौ सोलह से लेकर तीन सौ तैंतालीस के बीच में, बताओ। एक बात बताओ, दो सौ सोलह से लेकर तीन सौ तैंतालीस तक कितने डिजिट है? आप घटाओगे तेरह में से ये एक सौ सत्ताईस आ जाएगा, एक सौ सत्ताईस प्लस एक यानी कि एक सौ अट्ठाईस। अगर मैं पूछूँ एक से लेकर पाँच तक कितने अंक है तो आप कहते हो पाँच माइनस एक प्लस चार और पाँच माइनस एक प्लस एक। अगर मैं पूछूँ दो से पाँच तक कितने डिजिट है, आप कहते हैं पाँच माइनस दो प्लस एक, यानी चार डिजिट हो जाएंगे, दो तीन चार, इनको इंक्लूड करते हुए। लेकिन यहाँ पे आपको दो सौ सोलह भी नहीं ले सकते, तीन सौ तैंतालीस भी नहीं ले सकते। ये दो सौ सोलह और तीन सौ तैंतालीस को इंक्लूड करेंगे तो इनके बीच में टोटल एक सौ अट्ठाईस, इन दोनों को नहीं इंक्लूड करना है, यानी दो निकाल दो, यानी अब टोटल कितने वैल्यूज पॉसिबल है, एक सौ छब्बीस, इंटीजर वैल्यू एक सौ छब्बीस पॉसिबल है। कहा गया एक्स वाई जेड डिस्टिंक्ट है यानी अलग अलग है और प्राइम नंबर है, इस प्रकार से कि एक्स बड़ा है वाई से, वाई बड़ा है एक्स से और जेड बड़ा है वाई से, X plus Y plus Z सत्तर। अब देखो जेड की वैल्यू, अब देखो अगर मैं जेड यहाँ पे जेड बराबर इकतीस मान लूँ तो एक्स प्लस वाई बराबर कितना हो जाएगा उनतालीस। और कोई दो संख्याएं बताओ जो उनतालीस देती हो सम। अब एक बात बताओ, कोई दो आ, क्या कहते हैं संख्याएं जो हैं अभाज्य संख्याएं जिनका सम उनतालीस हो सकता है, बताओ दो संख्याएं जिनका सम उनतालीस हो सकता है, नहीं। अगर मैं एक्स जेड को सैंतीस ले लूँ तो एक्स प्लस वाई बराबर कितना हो जाएगा तैंतीस। और आपको पता है कि दो संख्याएं ऐसी हैं जिनको हम जोड़ें तो वो अभाज्य संख्याएं हो जाएंगी, आ, मतलब अभाज्य संख्याएं, दो अभाज्य संख्याएं ऐसी हैं जिनका योगफल हम तैंतीस कर सकते हैं। कौन कौन सी, कौन कौन सी, इकतीस और दो, इकतीस और दो, यानी कि हम अगर x को दो ले लें, y को इकतीस ले लें और z को तैंतीस ले लें, तो देखो तो सैंतीस ले लें तो ये देखो दो भी अभाज्य, इकतीस भी अभाज्य, सैंतीस भी अभाज्य, ये केस भी होल्ड हो रहा है, अभाज्य भी वाला भी होल्ड हो रहा है, और तीनों का योग दो प्लस इकतीस प्लस तैंतीस सत्तर भी हो रहा है। यानी जेड की वैल्यू कितनी है सैंतीस। मोहित का वेतन साठ परसेंट ज़्यादा है विजय से, यानी विजय का अगर पचास है तो मोहित का अस्सी है। तो कहा गया विजय का वेतन मोहित से कितना कम है, विजय का किसका, विजय का कितना कम है तीस, तीस अस्सी का कितना परसेंट है, आप कहेंगे तीस बटे अस्सी गुणे सौ, ये तीन बटे आठ, एक बटे आठ होता है बारह पॉइंट पाँच परसेंट, तीन बटे आठ कितना हो जाएगा सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट। बोलो क्लियर हो गया ये सबको, हो गया क्लियर, चलो बहुत सुंदर।
बहुत सुंदर, बहुत ज़्यादा सुंदर। देख रहे हो विनोद, लास्ट प्रश्न पे पहुंच गए, अभी तक कोई प्रश्न अच्छा नहीं मिला। तो आप कहेंगे ये प्रश्न तो बहुत अच्छा है। मैंने कहा नहीं। आपने कहा क्यों? मैंने कहा ये संख्याएं जो है वो n into n plus one के फॉर्म की हैं, यहाँ पे n बराबर एक से शुरू हो रहा है और n बराबर बीस, बीस पदों का योग निकालना है, यानी n बराबर एक से लेके बीस तक जाना है आपको, यानी आपको योग निकालना है n into n plus one का। अब अगर हम यहाँ पे समेशन लगाएं, यानी योग निकालना है, तो आप कहेंगे summation of n into n यानी एन स्क्वायर और प्लस एन, यानी आप कह सकते हैं summation of n square n बराबर एक से लेके बीस तक और प्लस समेशन ऑफ एन बराबर एक से लेके बीस तक एन का, यानी प्रथम एक से लेके बीस तक की संख्याओं के वर्गों का योग। वर्गों का योग कितना होता है? N into n plus one into two n plus one by six, और प्रथम एन संख्याओं के योग n into n plus one by two. बस आप पुट कर दो, यहाँ पे बीस पुट करोगे तो ये बीस गुणे इक्कीस और गुणे इकतालीस, बीस गुणे इक्कीस गुणे इकतालीस बटे छः, और यहाँ पे कितना हो जाएगा बीस गुणे इक्कीस बटे दो यानी कि दो सौ दस। ये देखो छः से कटेगा, ये तीन हो जाएगा पहले, ये दस हो जाएगा, तीन से कटेगा सात, यानी सत्तर गुणे इकतालीस यानी जीरो सात इक्कम सात, सात चौको अट्ठाईस, यानी अट्ठाईस सौ सत्तर में दो सौ दस जोड़ना है तो अट्ठाईस सौ सत्तर प्लस दो सौ दस कितना हो जाएगा तीन हज़ार अस्सी हो जाएगा। आपको ये फॉर्मूला भी याद होना चाहिए, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग और प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग भी याद होना चाहिए। समझ आ गया सारा प्रश्न? अगर समझ में आ गया तो ताली ठोको, हैं चलो बढ़िया। तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई प्रश्न ऐसा होगा जो समझ में नहीं आया होगा। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, चैनल फलाना ढिमका। Love you all, all the very best for.